नमस्कार, मैं सीए वेद सोनी। आज की क्लास के अंदर हम अपना जीएसटी का बहुत इंपॉर्टेंट रिवीजन स्टार्ट करेंगे। क्लास के अंदर एक बच्चा नहीं आया है जिसका नाम अखिल है। हेलो हेलो, मैं वॉल्यूम चेक कर लूँ एक बार। हेलो, उसके लिए हम रिवीजन कर रहे हैं, तो फटाफट देख लेते हैं कौन से कौन से चैप्टर आज हम रिवाइज करेंगे। दोबारा लिख देता हूँ आपको, ये राइटिंग हो सकता है समझ में ना आई हो। एक चैप्टर हम रिवाइज करेंगे, सम्स नहीं निकाल रहे हैं, क्वेश्चंस नहीं निकाल रहे हैं, एक बार कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं कि एक बार रिकॉल हो जाए कि जीएसटी के इन चैप्टर्स में था क्या। एक चैप्टर आज की क्लास में हम पढ़ेंगे पेमेंट, एक पढ़ेंगे time of supply, time of supply, एक पढ़ेंगे हम meaning of supply, meaning of supply, एक चैप्टर हम पढ़ेंगे अपना ई वे बिल, और नेक्स्ट चैप्टर कौन सा था बेटा, एक और बताया था मैंने, एक चैप्टर और कौन सा था, पेमेंट था, value of supply, value of supply. ये चैप्टर्स आज की क्लास में रहेंगे, लगभग पांच चैप्टर हैं, पांचों एग्जाम के लिए हाईली इंपॉर्टेंट है। तो मैं क्लास में बच्चों को पढ़ाता रहूंगा, जो मुझे यूट्यूब पे देखें वो भी साथ के साथ वीडियो वॉच करते रहें। करिए स्टार्ट। सबसे पहले बेटा मैं चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ वैल्यू ऑफ सप्लाई। क्या स्टार्ट कर रहा हूँ बेटा? Value of supply. ध्यान दीजिएगा साहब, बेटा सारे बच्चे ध्यान दें। जीएसटी के अंदर गुड्स एंड सर्विस बेची जाती है, उसकी वैल्यू निकाली जाती है, उसी वैल्यू पे तो जीएसटी लगेगा। सर ये वैल्यू निकालने में कौन सी ज्यादा दिक्कत है? जिस प्राइस पे सेल और परचेज हुई है उसी वैल्यू पे जीएसटी लगना है। तो हम सिंपली कह सकते हैं क्या, वैल्यू कुछ नहीं होती सर, जो प्राइस, जो प्राइस या तो पेड हो गया या पेबल है, जिस, जिस पे ट्रांजैक्शन हुई है, अल्टीमेटली क्या बोल दूं मैं, जिस पे ट्रांजैक्शन हुई है उसी प्राइस पे तो जीएसटी लगेगा, बात खत्म। ये इतना आसान नहीं जितना हमें लग रहा है। हम कई बार ट्रांजैक्शंस को जानबूझ के, ट्रांजैक्शन वैल्यू को जानबूझ के कम लगा दिखाते हैं। अगर कम वैल्यू होएगी तो जीएसटी कम आएगा और ज्यादा वैल्यू होएगी तो जीएसटी ज्यादा आएगा। हर बंदा चाहता है कम से कम टैक्स और डिपार्टमेंट चाहता है ज्यादा से ज्यादा टैक्स, इसलिए कई बार वो हमारी वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं करते, रिजेक्ट कर देते हैं और फिर वैल्यू निकाली जाती है वैल्यूएशन रूल्स के अकॉर्डिंग। किसके अकॉर्डिंग बेटा? तो वैल्यूएशन जो रूल्स हैं वो आपके सीए फाइनल में दे रखे हैं, वैल्यूएशन रूल दे रखे हैं सीए फाइनल में। बधाई हो, ये हमारा सिलेबस नहीं है। हमारा सिलेबस वैल्यू ऑफ सप्लाई में सिंपली इतना है कि हमें वैल्यू निकालते टाइम कौन सी पांच चीजें जोड़नी है और कौन सी एक चीज घटानी है जिससे हमारी वैल्यू आ जाए, जिसके ऊपर हम जीएसटी लगा सकें। ट्रांजैक्शन वैल्यू को ही जीएसटी के लिए वैल्यू मान लिया जाएगा, बशर्ते अगर कंडीशन पूरी होती हो। कंडीशन दो दे रखी है बेटा, दो कंडीशन है, condition number one, condition number two. Condition number one, buyer और सेलर आपस में रिलेटेड नहीं होने चाहिए। मैंने कहा ठीक है, मान लिया, ये बायर एंड सेलर आपस में क्या नहीं होने चाहिए बेटा, रिलेटेड नहीं होने चाहिए। दूसरा, जो प्राइस है, जो माल के बदले मिला है, गुड्स के बदले मिला है, वो प्राइस सोल कंसिडरेशन होना चाहिए। सोल कंसिडरेशन, मनी ही बदले में आया हो, एक्सचेंज वगैरह का केस ना हो, गुड्स के बदले गुड्स ना आया हो, गुड्स के बदले क्या आया हो, प्राइस आया हो। अगर ये दोनों कंडीशन पूरी होती हैं तो ट्रांजैक्शन वैल्यू को ही क्या मान लिया जाता है, वैल्यू सप्लाई मान लिया जाता है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है कई बार, तो कौन सी कौन सी चीजें जोड़नी है वो सेक्शन में बताएगा। तो ये जो बात हमने पढ़ी ये बता रखी बेटा सेक्शन नंबर 15, वन के अंदर। और जब मैं बोल आप बताऊंगा तो मैं वो सेक्शन पढ़ाऊंगा फिफ्टीन टू, पंद्रह दो सेक्शन पढ़ाऊंगा, जिसमें बताऊंगा कौन सी पांच चीज जोड़नी है वैल्यू निकालते टाइम और एक चीज क्या कर देनी है तुम्हें, माइनस कर देनी है। क्विकली रिवाइज करते हैं, हम चैप्टर कर रहे हैं कौन सा बेटा, वैल्यू ऑफ सप्लाई। जो जिस वैल्यू पे प्राइस पेड और पेबल हुआ है, जिस वैल्यू पे ट्रांजैक्शन हुई है, उसी को वैल्यू ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा अगर दो कंडीशन पूरी होती हो अंडर सेक्शन फिफ्टीन वन। क्या बायर सेलर आपस में रिलेटेड नहीं होने चाहिए और price is the sole consideration होना चाहिए, तो वही वैल्यू मान ली जाएगी। लेकिन अगर ऐसा केस नहीं है तो कौन पंद्रह दो के अंदर कौन सी चीजें जोड़ी जाएंगी वैल्यू के अंदर, तो कौन सी कौन सी चीजें जोड़ी जाएंगी जिससे वैल्यू बढ़ जाएगी। पहली चीज जोड़ी जाएगी, कोई भी टैक्स हो, कोई भी ड्यूटी हो, कोई भी सेस हो और कोई भी फीस हो, एक्सेप्ट जीएसटी। एक्सेप्ट जीएसटी तो जोड़ना नहीं है। अरे जीएसटी क्यों नहीं जोड़ना, ये तो अभी लगाना बाकी है ना भाई, इसको वैल्यू में थोड़ी जोड़ना है। तो एक्सेप्ट जीएसटी बारे बाकी सारे टैक्सेस क्या कर दो, ऐड कर दो। लेकिन ध्यान नहीं पेपर में बेटा, अगर पेपर में ये ऑलरेडी जुड़े हुए हैं फिर क्यों जोड़ने हैं? अगर ये सेपरेटली चार्ज कर रखे हैं और अलग से दिखा रखे हैं तो इनको क्या कर देना, वैल्यू में ऐड कर देना है। और क्या जोड़ोगे? दूसरी चीज का नाम है all incidental charges. Incidental charges, जितने भी चार्जेस होते हैं जो, ध्यान देना, जो ऑन और बिफोर, ऑन और before the date of delivery, delivery के दिन तक के सारे खर्चे सेलर किससे चार्ज करता है, बायर से चार्ज करता है, तो वो सारे खर्चे भी क्या हो जाएंगे बेटा, ऐड हो जाएंगे किसके अंदर, वैल्यू के अंदर। जैसे सर वेट का चार्जेस है, पैकिंग का चार्जेस है, ट्रांसपोर्टेशन का चार्जेस है, माल वेयर हाउस से शोरूम तक आने का किराया है, ये सारा किससे चार्ज करते हैं, बायर से। तो ये तमाम चीजें जोड़ दी जाएंगी वैल्यू के अंदर। थर्ड पॉइंट फटाफट करते हैं। कोई चीज के लिए लायबल था सप्लायर, लायबल कौन था, लायबल था सप्लायर, और वो जिस चीज के लिए सप्लायर लायबल था, सप्लायर लायबल था, वो चीज बायर से पे करवा दी, बायर से पे करवा दी, ताकि जानबूझ के इनवॉइस वैल्यू, इनवॉइस वैल्यू क्या आए, कम आए। आपने कहा सर बर्फी देना, मैंने, मैंने कहा कितने किलो चाहिए, आपने कहा पांच किलो बना देना, हमारी ताजी बना देना, हमें ताजी ताजी खानी है। मैंने कहा ठीक है। बर्फी का भाव तय हुआ चार सौ रुपये किलो। कितना बेटा, चार सौ रुपये किलो। तो चार सौ रुपये अगर किलो बर्फी का भाव है तो चार सौ गुना पाँच, दो हजार रुपये इनवॉइस वैल्यू बनेगी। इसके ऊपर जीएसटी चार्ज होना चाहिए, यस और नो? बिल्कुल सर। अब ये बर्फी बनाने के लिए मुझे रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट पड़ती है, जिसके लिए मुझे दूध चाहिए। क्या चाहिए बेटा, दूध। ये दूध मैं खरीद के लाया और बायर को बोल दिया दूध तो मैं ले आया हूं, पेमेंट आप कर देना। अगर बायर ने दूध की पेमेंट कर दी है तो बिल अब दो हजार का थोड़ी बनेगा, बिल तो फिर कम का बनेगा ना, जो लेबर है, चीनी मिलाई है, जो मेहनत करी उसका बनेगा। मान लो बिल में दिखा रखा पांच सौ रुपये, दूध के पंद्रह सौ रुपये बायर ने पे कर दिए जो सप्लायर ने पे करने थे। ऐसे में गवर्नमेंट को चूना लग गया साहब, जो जीएसटी चार्ज होना था दो हजार रुपये के ऊपर वो कितने पे चार्ज हो गया, पांच सौ के ऊपर। इसलिए जो जो वो चीजें जो पे कर दी, पे करनी थी सप्लायर ने और पे करवा दी किससे, बायर से, वो सारी वैल्यू भी क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। यस और नो? तीन चीज हो चुकी है साहब, चौथी चीज कौन सी है, याद हो तो तुम्हें?
कहता है भाई साहब सारी सब्सिडी भी जोड़ दो, इस सब्सिडी, ये सारी सब्सिडी जोड़ दो, क्योंकि इन सभी सब्सिडियों से जिसने भी दी होंगी वैल्यू गिरी होगी, वैल्यू गिरी हुई तो जीएसटी कम पे चार्ज हुआ होगा। अल्टीमेटली वैल्यू सप्लाई का काम वैल्यू बढ़ाना है, तो सारी सब्सिडी जोड़ दो एक्सेप्ट वो नहीं जोड़नी जो गवर्नमेंट ने दी है, तो जेन्युइन सोच समझ के दी है, इस सब्सिडी को जोड़ना मत, इसके अलावा अगर कोई सब्सिडी है तो उसको जोड़ के टैक्स लगाना है। मैंने कहा ये बात भी ठीक है। पांचवा पॉइंट कहता है इंटरेस्ट और या कोई एडिशनल कंसीडरेशन अगर है तो उस वैल्यू को भी ऐड करना है। क्या करना बेटा? ऐड करना है। फॉर एग्जाम्पल पचास हजार रुपये का माल आपने लिया था, मैंने कहा सात दिन के अंदर पेमेंट कर देना भाई साहब, नहीं तो आपके ऊपर पेनल इंटरेस्ट लग जाएगा जो डेली का हजार रुपये रहेगा, डेली का हजार रुपये रहेगा। और सवाल है जो ये पेनल इंटरेस्ट है, कल को अगर उसने टाइम से पेमेंट ना करी और ये पेनल इंटरेस्ट है, क्या इसको भी वैल्यू में जोड़ा जाएगा? तो जवाब आएगा यस, ये भी वैल्यू के अंदर इंक्लूड है। लेकिन इसके ऊपर, इसके ऊपर बहुत सारी क्लैरिफिकेशन है बेटा, और बहुत सारी ट्रेड एंड फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास क्लैरिफिकेशन गई हैं, रिकमेंडेशन गई हैं कि भाई साहब इस टॉपिक को थोड़ा सा और ज्यादा क्लियर करो। उन्होंने क्या बोला है, आप सारा इंटरेस्ट को जोड़ रहे हैं क्या साहब? मैंने कहा नहीं, ऐसा नहीं है। लोग बेटा जब सामान बेचते हैं, ये बंदा सामान बेचता है तो ये सामान दो तरीके से बेचता है, तो कैश में बेचता है, और आजकल एक नया मोड चल रहा है, ईएमआई पे ले लो। किस पे ले लो? अगर एक फोन, फोन कैश में चालीस हजार में है तो किस्तों में पेमेंट कर करके कहते हैं हम आपसे चौवालीस हजार रुपए में आपको फोन दे देंगे, आपको दस किस्तें देनी पड़े, सॉरी किस्तें बांट रखी हैं चार पाँच छह। जब भी ईएमआई की किस्तें आती हैं उसमें प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों होते हैं, दोनों होते हैं। तो चालीस की चीज अगर चवालीस में पड़ रही है, फोर्टी की फोर्टी फोर में पड़ रही है, तो एक्स्ट्रा फोर थाउजेंड रिप्रेजेंट कर रहा है इंटरेस्ट को। तो सवाल है अब की बार टैक्स चालीस पे लगेगा चवालीस पे लगेगा? हाँ, यही तो क्लैरिफिकेशन आई। ये नॉर्मल इंटरेस्ट है साहब, ये पेनल इंटरेस्ट का मामला नहीं था, ये नॉर्मल इंटरेस्ट है। नॉर्मल इंटरेस्ट कभी भी वैल्यू के अंदर ऐड नहीं होता। सर ये फिर कब ऐड होता? अगर आपने कोई ईएमआई तोड़ी, अगर कोई ईएमआई टाइम से नहीं भरी तो उसके ऊपर क्या लग जाएगा? पेनल इंटरेस्ट लग जाएगा। और पेनल इंटरेस्ट मान लो जिसने दो किस्तें टाइम से नहीं भरी, पांच सौ पांच सौ रुपए दो बार इसको पेनल्टी के रूप में देने पड़े, इंटरेस्ट की पेनल्टी के रूप में देने पड़े, वो हजार रुपए कहलाएगा पेनल इंटरेस्ट। ये पक्का जुड़ेगा चालीस हजार में। यस और नो? अब क्लैरिफिकेशन क्लियर है। दूसरा, एक बंदा ईएमआई का ऑप्शन नहीं देता, फोन नगद चालीस हजार रुपए का, आप चाहो तो हमसे लोन करा सकते हो, हम ईएमआई का ऑप्शन नहीं देते साहब, आप चालीस हजार, हम धनवान आदमी हैं, हम चालीस हजार रुपए का लोन दे सकते हैं आपको, और लोन का रेट ये रहेगा। बेटा लोन जब भी जाता है तो बदले में क्या आता है? इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट आपका मेगा एग्जीबिशन के अंदर कवर है, इंटरेस्ट के ऊपर किसी प्रकार का कोई जीएसटी नहीं होता। वहां धंधा ही किसका है बेटा लोन देने का? ये धंधा लोन देने का नहीं था, ये ईएमआई का था। इसमें अगर ईएमआई टूटे और पेनल इंटरेस्ट लगे तो टैक्सेबल करना है। ये, ये कौन सा इंटरेस्ट है सर? फिर ना तो यहां मेरा धंधा, ना मैंने ईएमआई की बात करी, मैंने सिंपली अपना सामान दिया है और कहा पेमेंट भाई साहब गुड्स दिया है मैंने, लोन नहीं दिया, क्या दिया है? गुड्स दिए है, पेमेंट लेट आई तो ब्याज लग जाएगा साहब, वो ब्याज यहां पे कवर है। यस और नो? बहुत बढ़िया बेटा, जितनी चीज ऐड होनी थी ऐड हो चुकी है, अब घटेगा क्या? ध्यान रखें पंद्रह एक सेक्शन कहता है बायर सेलर अनरिलेटेड और price is the sole consideration, तो क्या बन गया, क्या बन गया बेटा?
वही वैल्यू मान ली जाएगी। पंद्रह दो में बताई पांच चीजें जो ऐड करनी है, फटाफट रिवाइज करें फटाफट। First, any tax duty cess fees except GST. Second, all incidental charges. Third, supplier is liable to pay but payment किससे करा दी? बायर से। फोर्थ पॉइंट बेटा, सब्सिडी एक्सेप्ट गवर्नमेंट। और पांचवा इंटरेस्ट। इंटरेस्ट के ऊपर मैंने क्या दे दी? क्लैरिफिकेशन। घटेगा क्या? अब लेस क्या करना है बेटा? लेस क्या करना है? लेस एक ही चीज होती है क्या बेटा? डिस्काउंट। लेस करना तुम्हें डिस्काउंट। डिस्काउंट साहब दो प्रकार का होता है। डिस्काउंट दो प्रकार का होता है। एक जो इनवॉइस जारी करते टाइम, इनवॉइस जारी करते टाइम ही जिसका अमाउंट भी पता है, जिसकी टर्म भी पता है, जो एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग भी है, वो तो साथ की साथ ही डिडक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिडक्ट। सेल कर रहा था, मैंने कहा साहब अगर आप इतने से ऊपर की सेल करते हैं, सॉरी परचेज करते हैं, तो हैंड टू हैंड टेन परसेंट आपका लेस हो जाएगा, तुरंत घटेगा। इनवॉइस के टाइम पे पता है, एग्रीड टर्म है, तुरंत माइनस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक दूसरा इनवॉइस होता है जिसका अमाउंट इनवॉइस काटते टाइम पता ही नहीं है, जो फ्यूचर का डिस्काउंट है, जो फ्यूचर का डिस्काउंट है, जो किसी कंडीशन के पूरे होने पर, किसी कंडीशन के पूरे होने पर तो मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। यस और नो? फॉर एग्जाम्पल, इस ये पेन आज दस रुपए का, कितने रुपए का? दस रुपए का। आज की आज परचेज करते तो नौ रुपए का है, तो ये एक रुपया तो यहां से तुरंत घट गया, क्योंकि ये भी पता था इसका। मैंने कहा ऐसे ऐसे पेन, ऐसे ऐसे पेन अगर आप पूरे साल में मेरे से हजार से ज्यादा खरीद लोगे ना, हजार जिस दिन क्रॉस हो गई, सारे पेन का रेट आठ लग जाएगा। अब मैं पूरे साल में हजार खरीदूंगा या पूरे साल में हजार नहीं खरीदूंगा ये पता, लेकिन टर्म तो पता है, लेकिन अमाउंट नहीं पता है, क्योंकि कितने खरीदूंगा कितने नहीं खरीदूंगा ये नॉन नहीं है। अगर कल को ये कंडीशन पूरी हो जाएगी, कल को ये कंडीशन पूरी हो जाए तो फ्यूचर में डिस्काउंट मिलेगा ना। सर आपने जब भी पूरे साल में बेचे होंगे तो किसके हिसाब से बेचे होंगे? नौ नौ के हिसाब से। गवर्नमेंट को टैक्स भी किसके हिसाब से गया होगा? नौ नौ के हिसाब से। कल को कंडीशन पूरी होगी तो मां कसम इसका रेट आठ होना चाहिए था। दिमाग काम करो, आठ होना चाहिए था, नौ के हिसाब से जीएसटी चला गया तो एक्सेस जीएसटी गवर्नमेंट के पास चला गया। जब जब एक्सेस, एक्सेस जीएसटी जाता है, सप्लायर क्रेडिट नोट जारी करता है। क्या जारी करता है? क्रेडिट नोट जारी करके अपनी टैक्स लायबिलिटी कम करूंगा। लेकिन ध्यान दें, उसने भी, उसने जिसने जीएसटी पे किया है उसने क्रेडिट भी तो नौ के हिसाब से बुक कर रखा है अपनी बुक्स में। जब क्रेडिट भी तो नौ के हिसाब से कर रखा है, अगर पेमेंट आठ के हिसाब से होनी चाहिए थी तो क्रेडिट भी तो आठ के हिसाब से बुक होना चाहिए था। यस और नो? इसका मतलब क्रेडिट भी क्या होगा? कुछ रिवर्स होगा। वो फ्यूचर की बात है, मैंने लग गया था आपको बता दिया। डिस्काउंट दो प्रकार के, जो इनवॉइस के टाइम पे ही पता है तुरंत घटा दो, जो इनवॉइस के टाइम पे पता नहीं है फ्यूचर में कंडीशन पूरी होती है तो बाद में माइनस हो जाएंगे। लेकिन सर आज तो पता है ही नहीं, पक्का इसमें री इनवॉइसिंग होती है, बाद में क्रेडिट नोट डेबिट नोट जारी होता होगा, मान गए बिल्कुल बात। फ्यूचर में, फ्यूचर में कोई डिस्काउंट दे दिया लेकिन ऐसा एग्रीमेंट में नहीं लिख रखा था, वो कभी नहीं घटाना। इसका मतलब फ्यूचर वाला डिस्काउंट भी कब घट सकता है? जिस दिन इनवॉइस जारी करा था उस दिन उस डिस्काउंट का पता होना चाहिए। जैसे मैंने इनवॉइस जारी करते टाइम बता दिया था, अगर इस पेन की पूरे साल में अगर हजार यूनिट से ज्यादा लेते तो घट जाएगा, बाद में मैंने एवं ही घटा दिया, वो वाला डिस्काउंट एडजस्ट नहीं होता है। क्लियर? बोलो भाई। ठीक है बेटा, जो कुछ कराना था वैल्यू ऑफ सप्लाई में वो करवा दिया।
इसके अलावा वैल्यू ऑफ सप्लाई में और कुछ नहीं है। फिफ्टीन सेक्शन मेन है, फिफ्टीन सबसेक्शन वन वन और फिफ्टीन सबसेक्शन टू। क्या एक क्वेश्चन करें? जल्दी कर लेते हैं क्वेश्चन। कैमी खोलते हैं,
इसका मई ट्वेंटी टू के अटेम्प्ट में आया था, वो वाला करो।
कहाँ है,
वो फिर आप गूगल क्रोम खोलना पड़ेगा।
क्यों खोलना पड़ेगा, जीएसटी एट एडिशन है तो।
मई ट्वेंटी टू वाला।
अच्छा फिर उसको अलग से क्लास में कर लेंगे, फटाफट कंप्लीट करा देता हूं एक बार। हमने पहला वैल्यू ऑफ सप्लाई में लेट ही कर दिया, जल्दी हो जाना चाहिए था। बताओ कौन सा पेज है भाई?
Two hundred and twelve.
Two hundred and
twelve.
लो
अरे यार अच्छा वो तो सीधा क्वेश्चन करा रहे हैं फिर थ्योरी भी मैथ्स
एंटर,
दो हज़ार
क्या हो गया? टू जीरो नाइन एंटर। लो भाई ये वैल्यू ऑफ सप्लाई था, ध्यान से देखिए बेटा, वैल्यू ऑफ सप्लाई के अंदर सेक्शन फिफ्टीन, फिफ्टीन वन, फिफ्टीन टू, फिफ्टीन वन क्या बोलता है? अगर बायर सेलर रिलेटेड नहीं है और प्राइस सोल कंसिडरेशन है तो इसी वैल्यू को ट्रांजैक्शन वैल्यू मान लिया जाता है। यस। फिफ्टीन टू बताता है क्या क्या चीज जोड़नी है, पांच चीज जोड़नी है, टैक्सेस जोड़ने हैं। हाँ भाई बोलते जाओ बेटा। Supplier is liable to pay, लेकिन पेमेंट किससे करवा दी? बायर से, जोड़ना है। थर्ड बेटा सारे इंसिडेंटल एक्सपेंसेस जोड़ने हैं। Fourth, fourth interest late fees जोड़ने हैं, उस इंटरेस्ट के ऊपर क्या है क्लैरिफिकेशन मैंने समझा दी, ईएमआई की भी और जिसका धंधा है लोन देने का उसकी भी। चलते जाओ चलते जाओ, सारी सब्सिडी जोड़नी है, कौन सी नहीं जोड़नी है? एक्सेप्ट गवर्नमेंट। घटाना क्या है? सिर्फ डिस्काउंट है। डिस्काउंट कितने प्रकार का? दो प्रकार का। डिस्काउंट वो जो at the time of supply ही पता है तो वो तो तुरंत माइनस कर दो, और वो जो सप्लाई तो मैंने दे दी बाद में पता लगा है उसको डिडक्ट तो करेंगे, लेकिन तभी डिडक्ट करेंगे वो एग्रीमेंट में मेंशन जरूर होना चाहिए, एग्रीमेंट में मेंशन जरूर होना चाहिए। ऐसी बातें बताने के बाद एक क्लैरिफिकेशन इसके ऊपर थी। फिर बता रखा है रिलेटेड पर्सन कौन होते हैं और डिस्टिंक्ट पर्सन कौन होते हैं। हम एक चैप्टर और करेंगे आज, ईवे बिल करेंगे और पेमेंट ऑफ जीएसटी करेंगे, उसमें मैं दोबारा से बता दूंगा तुम्हें रिलेटेड क्या है और डिस्टिंक्ट क्या है, तो यहां नहीं समझ रहे, सॉरी मीनिंग ऑफ सप्लाई में आएगा डिटेल में डिस्टिंक्ट पर्सन क्या होता है और रिलेटेड पर्सन क्या होता है। तो एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपने करा भी था, बहुत आसान है, बहुत ही आसान है, फटाफट रीड कर देता हूं। लिस्ट प्राइस गुड्स का exclusive of tax and discount means क्या है? टैक्स जुड़ा हुआ नहीं है। कितना बेटा? पचास हजार। Tax levied by municipal authority, क्या ये जीएसटी है? नो, तो क्या कर देंगे? Add. Packing charges, incidental charges not included in the price above, जुड़ा हुआ नहीं है तो क्या कर देंगे बेटा? Add. Black and white limited limited received दो हजार है सब्सिडी गवर्नमेंट ने दिया, एनजीओ ने दी है, एनजीओ ने दी है, इसको भी क्या कर देंगे बेटा? Add. The price fifty thousand of the goods is after considering such ये घटाने के बाद है, फिफ्टी थाउजेंड सब्सिडी घटाने के बाद है तो प्लस हो जाएगी। Black and white limited offer two percent discount list price पे। लिस्ट प्राइस कितना है बेटा? फिफ्टी थाउजेंड, उसी का दो परसेंट क्या हो जाएगा? डिस्काउंट फ्लैट माइनस हो जाएगा। बोलो भाई, ठीक है सर। और आगे क्या रखा है? Determine the value of taxable supply made by Black and White Limited and also amount of GST payable, blah blah blah. List price fifty thousand add कर दिया पांच हजार रुपये tax levied by municipal authority, packing charges add, subsidy add, कितना हो गया टोटल? Fifty eight thousand. Fifty eight thousand का डिस्काउंट नहीं घटाना आपको, बस ध्यान रखना लिस्ट प्राइस का घटाना है। लिस्ट प्राइस फिफ्टी थाउजेंड था, टू परसेंट माइनस कर दिया, फिफ्टी सेवन थाउजेंड आ गया। सीजीएसटी एसजीएसटी का रेट हमेशा बराबर होता है और कहानी क्या होगी? खत्म। आगे सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चन दे रखे और यहाँ कुछ नहीं बता रखा। क्वेश्चन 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 और टॉपिक क्या हो गया बेटा? खत्म। फटाफट चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। बताओ टॉपिक कौन सा? अगला टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं, आ, एक चैप्टर का नाम है पेमेंट ऑफ जीएसटी। क्या नाम बेटा? Payment of GST. GST की पेमेंट करनी है साहब, जीएसटी की पेमेंट करनी है। जीएसटी की पेमेंट करने के लिए आपको तीन चीजें आनी चाहिए बेटा। कितनी चीजें? तीन चीजों की बेसिक नॉलेज है तो आप पेमेंट करा सकते हैं, इसके अलावा अगर आप पेमेंट नहीं करा सकते। क्वेश्चन अगली क्लास में टैकल करेंगे। फटाफट एक बार पेमेंट का कॉन्सेप्ट समझेंगे। कई बच्चे हो सकता है कॉन्सेप्ट भूल गए हों, तुम्हें पता है कौन सी चीजें रिक्वायर्ड हैं? बताओ बेटा। नहीं बताओ। तीन टाइप के लेजर होते हैं जीएसटी के अंदर। कितने लेजर होते हैं बेटा? तीन टाइप के लेजर होते हैं और तीनों के ऊपर वर्ड लगा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक। क्या वर्ड लगा हुआ बेटा? इलेक्ट्रॉनिक। इलेक्ट्रॉनिक इसलिए लिखा है, सारा काम आजकल डिजिटली होता है, इसलिए वर्ड क्या है? Electronic. Electronic liability register, liability register, very good. Electronic cash ledger, उठा ले बेटा, पापा का फोन है तो उठाओ। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर और electronic credit ledger, electronic credit ledger, cash ledger, credit ledger and liability register. Clear बेटा? ध्यान दें, इन दोनों के पीछे लेजर, उसके पीछे रजिस्टर है। रुक जाते हैं, गुड़िया का फोन आया हुआ है, एक मिनट के लिए क्लास में रख दिया। आज इसका बर्थडे है तो कुछ कह भी नहीं सकते इसको। चलिए आगे चलते हैं। बेटा ध्यान से सुनिएगा, जो हमें चुकता करना है वो हमारी लायबिलिटी होती है, जो हमें चुकाना है वो हमारी, और हमारी लायबिलिटी जीएसटी में पता है कब आती है? जब हम आउटपुट बेचते हैं। जितना भी हमने सेल किया है, जितनी भी हमने सर्विस दी है, उस पर हमें क्या चुकाना होता है गवर्नमेंट को? टैक्स चुकाना होता है। इसका मतलब जितना भी आउटपुट पे हमारा टैक्स बनता होगा वो सारा कहाँ डिस्क्लोज हो रहा है, कहाँ डिस्प्ले हो रहा है, सारी की सारी चीजें डिस्प्ले हो रही है। जो भी हमें टैक्स है, ड्यूटी है, इंटरेस्ट है, चुकाना है, सारा कहाँ दिख रहा है? लायबिलिटी रजिस्टर में दिख रहा है।
ठीक है सर, ये है वो जो हमें गवर्नमेंट को देना है, जो हमें गवर्नमेंट को देना है। लेकिन जब सर हमने परचेज करी होगी, जब हमारी परचेज वो किसी की सेल है, जिसकी सेल है उसने हमारे से टैक्स लेके गवर्नमेंट को दे भी रखा है, तो ऑलरेडी हम कुछ गवर्नमेंट को दिए भी तो बैठे हैं। जो चीज मैं लेके आया हूं उसी को सेल कर रहा हूं, और इसी चीज पे ऑलरेडी मैंने अगर टैक्स पे कर रखा है तो दोबारा जब टैक्स भरूंगा तो ये वाला लेस नहीं हो जाना चाहिए, इसी को तो क्रेडिट बोलते हैं। अगर मैं परचेज पे भी टैक्स दे आया और सेल पे भी मैंने दे दिया उसी अमाउंट के ऊपर, तो डबल टैक्सेशन नहीं हो जाएगा। इसका मतलब जो परचेज पे पे किया है वो सेल से क्या कर देना है, लेस कर देना है। तो परचेज पे जहां जहां भी हमने अब तक जितना भी जीएसटी पे करा वो सारा कहां डिस्क्लोज हो रहा होगा, सॉफ्टवेयर के ऊपर, क्रेडिट लेजर में। जितनी भी परचेज करी है, जितनी भी परचेज करी है, हर बार आपको आईटीसी मिला होगा। क्या मिला होगा? आईटीसी। वो सारा आईटीसी यहां डिस्प्ले हो रहा है क्रेडिट लेजर में। यस सर। सर ये है जो गवर्नमेंट को चुकाना है। मैंने कहा फॉर एग्जांपल मान लो पचास हजार रुपए का टैक्स पे करना है, आउटपुट ज्यादा सेल कर दिया, पचास हजार का गवर्नमेंट को जीएसटी चुकाना है। यस, जो परचेज करी थी उसके ऊपर जीएसटी मान लो तीस हजार है, तो बेटा पचास हजार में से तीस हजार का जीएसटी तो यहीं से पे कर देंगे, मतलब सेट ऑफ कर लेंगे हम, तीस दोबारा नहीं देंगे, तीस दिए बैठे हैं, टोटल बनता है गवर्नमेंट का पचास, जिसमें से कितना दिए बैठे हैं तीस, तीस तो क्या कर लेंगे एडजस्ट, बकाया कितना बचा बेटा बीस, ये ट्वेंटी थाउजेंड हम कैश लेजर में डिपॉजिट करा देंगे। कैश डिपॉजिट, कैश लेजर में हम वाया चेक डिपॉजिट करा देंगे, वाया बैंक जमा करा देंगे, बाकी की पेमेंट फिर यहां से हो जाएगी। अल्टीमेटली गवर्नमेंट को जितना देना था वो मैंने दे दिया, बीस हजार रुपए तो मैंने कैश लेजर में डिपॉजिट करा के दे दिए, और तीस हजार का मेरे पास क्या पड़ा था, क्रेडिट पड़ा था। It means जब भी गवर्नमेंट को पेमेंट करनी होती है, जब भी गवर्नमेंट कहेगी ला दे टैक्स, तुरंत हमें ये देखना होता है क्या हमारे पास कुछ आईटीसी पड़ा है, तो पहले क्या एडजस्ट करो आईटीसी, और आईटीसी, आईटीसी एडजस्ट करने के बाद अगर आपको कुछ रह जाता है तो आप कैश लेजर से पेमेंट कर सकते हैं। फटाफट बताइए बेटा, जीएसटी के अंदर पेमेंट को समझने के लिए कितने लेजर होते हैं? दो लेजर होते हैं, एक रजिस्टर होता है। लेजर दो, रजिस्टर एक। रजिस्टर का नाम लायबिलिटी रजिस्टर, जो हमें चुकाना है। कैश लेजर में क्या है, जो पैसा डाल के हमें बैलेंस पे करना था, और क्रेडिट लेजर में क्या है, जो हमने परचेज करते टाइम हमारा आईटीसी आया है। इतनी बात समझ में आई या नहीं आई? बहुत बढ़िया, चलते हैं फटाफट आगे। ड्यूज दो प्रकार के होते हैं बेटा, ड्यूज दो प्रकार के होते हैं। एक कौन सा भूल गए बेटा तुम भी सारे, एक होता है टैक्स ड्यूज, एक होता है बेटा अदर ड्यूज। ये क्या होते हैं? Other dues. टैक्स ड्यूज का मतलब होता है जीएसटी की ही पेमेंट, सिर्फ जीएसटी की ही पेमेंट। लिया भी था जीएसटी, देना भी क्या है जीएसटी, ये टैक्स है। लेकिन टैक्स टाइम से नहीं दिया था, कुछ रूल तोड़ दिए थे, तो पेनल्टी इंटरेस्ट लग जाता है। तो जितनी भी पेनल्टी है, जितना भी इंटरेस्ट है, जितना भी फाइन है, वो सारे कहलाते हैं अदर ड्यू। क्या कहलाते हैं? अदर ड्यू का मतलब समझ गए, टैक्स के अलावा, और टैक्स ड्यूज में सिर्फ टैक्स। तो सर अब ये कैसे पेमेंट करनी है, बड़े ध्यान सुनो।
कैश लेजर एक था और क्रेडिट लेजर एक था। क्लियर बेटा? दोनों में से सबसे ज्यादा पावरफुल पूछोगे तो ये होता है, इसकी पावर ज्यादा है। अब तुम्हारा सवाल होना चाहिए सर पावर क्यों ज्यादा है, पावर क्यों ज्यादा है? नेक्स्ट पे बता देता हूं। लेजर आपने पता है, लेजर दो प्रकार के होते हैं जीएसटी के अंदर, एक होता है कैश लेजर, एक होता है क्रेडिट लेजर। किसकी पावर ज्यादा है? इसकी पावर ज्यादा है। बताओ क्यों? याद आ गया होगा। क्रेडिट लेजर से ओनली, ओनली टैक्स ही पे कर सकते हैं, अदर ड्यूज, अदर ड्यूज यहां से नहीं भर सकते। कैश लेजर एक ऐसा है, दिल करे तो टैक्स चुकता कर दो और दिल करे तो अदर चीजें फाइन पेनल्टी भी चुका दो। सर नहीं समझ में आया, थोड़ा सा सिस्टमेटिकली बताओ। गवर्नमेंट को जो हमें देना है वो लायबिलिटी रजिस्टर में डिस्प्ले होता है। बोलो भाई, लायबिलिटी रजिस्टर में डिस्प्ले होता है? बिल्कुल होता है सर। गवर्नमेंट कहती है पचास हजार तो मेरे को तुम्हें जीएसटी देना है, मैंने कहा ठीक है। दस हजार रुपए का आपके ऊपर इंटरेस्ट है, मैंने कहा ये बात भी ओके है। और कहती है बीस हजार रुपए का आपके ऊपर फाइन है, मैंने कहा ये भी बात भी ओके है, फाइन। जब भी गवर्नमेंट को कुछ देना होता तो हमेशा अपनी पोटली में चेक करना होता हमारे पास आईटीसी कितना है। आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट मेरे पास लाख रुपए का पड़ा है, मैंने कहा चिंता क्यों करते हो साहब, मेरे, मैंने ऑलरेडी बहुत ज्यादा दे रखा, सारा एडजस्ट कर लो। ये क्रेडिट कहां से हो रहा होगा? क्रेडिट लेजर में। क्रेडिट लेजर के क्रेडिट से, वर्ड सुनिए, क्रेडिट लेजर के क्रेडिट से सिर्फ टैक्स ही चुकता कर सकते हैं। बेशक लाख रुपए का क्रेडिट पड़ा है, पचास हजार टैक्स ही भरा जा सकता है साहब। ये जो दो अमाउंट है ना, इंटरेस्ट और फाइन, इनके लिए तो आपको कैश लेजर में डिपॉजिट करा के चुकता करना पड़ेगा। यस और नो? इसका मतलब कैश लेजर ऐसा है, दिल करे तो टैक्स भरो, दिल करे तो अदर फाइन पेनल्टी भरो, लेकिन क्रेडिट लेजर से सिर्फ और सिर्फ, यस और नो। बहुत बढ़िया, ये पॉइंट भी हो गया। नेक्स्ट पॉइंट बेटा, सर जीएसटी के अंदर पेमेंट करने का कोई मैनर होता है क्या? मैंने कहा बिल्कुल मैनर होता है, थोड़ा बहुत प्रकाश डाल सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल डाल सकता हूं। जीएसटी के अंदर पहले पीछे से दामन साफ किया जाता है तो आगे का काम होता है। अगर आपने पुराने टैक्स पीरियड का टैक्स चुकता नहीं कर रखा, अब आपने पैसा जमा कराया है तो पहले पीछे का हिसाब आपके साथ होएगा। प्रायर टैक्स पीरियड का एडजस्ट पहले होता है और फिर बाद में हम करंट पीरियड पे आते हैं। इनकम टैक्स में उल्टा होता है, करंट ईयर का पहले एडजस्ट होता है, बाद में पीछे का एडजस्ट होता है। मेरी बात समझ में आ रही नहीं आ रही? ठीक है सर, ठीक है सर। पेमेंट में हम याद रखेंगे हमेशा, हमें हमेशा अर्लियर के टैक्स पहले पे करने हैं और करंट ईयर के जो टैक्सेस हैं वो दूसरे नंबर पे पे करने होते हैं। यस और नो? ठीक है। ऐसे ही रिटर्न्स का होता है जीएसटी में, अगर किसी ने नहीं बताया तो पुराने पीरियड की रिटर्न भरे बिना नई पीरियड की रिटर्न नहीं भर सकते। पहले अर्लियर रिटर्न्स जाती हैं और बाद में फिर करंट पीरियड की क्या जाती है, रिटर्न्स जाती हैं। यस, ठीक है। फटाफट उस बात पे प्रकाश डालते हैं जिस बात में बता रखा था क्रेडिट कैसे एडजस्ट होता है। मैंने गवर्नमेंट को जो पे करना है पक्का वो लायबिलिटी रजिस्टर में दिख रहा होगा, यस और नो?
Yes sir.
अब वो पे जो करना है, अब जीएसटी कई प्रकार का है साहब, आपको पता है हिंदुस्तान में जीएसटी तीन प्रकार का है। आईजीएसटी की पेमेंट करनी है, सीजीएसटी की पेमेंट करनी है, एसजीएसटी की पेमेंट करनी है। ये तीन टैक्सेस हो सकता है गवर्नमेंट हमसे मांग रही हो। मैंने कहा बिल्कुल। तो हमारी पोटली में भी तो तीन प्रकार के आइटम हो सकते हैं। पोटली इन द सेंस क्रेडिट। जब हमने गवर्नमेंट ने कहा ये हमें पे कर दो, हमने कहा ठीक है हम अपने क्रेडिट चेक करते हैं, ये क्रेडिट तुम्हें कहां कौन से लेजर में दिख रहा होगा, क्रेडिट लेजर में। वहां पे आपके पास आईजीएसटी का भी क्रेडिट है, सीजीएसटी का भी क्रेडिट है और एसजीएसटी का भी क्रेडिट है। अब इनको इनके साथ सेट ऑफ करने के कुछ रूल रेगुलेशंस होते हैं, कोई किसी के साथ एम एडजस्ट नहीं हो सकता। पक्की बात करें पेमेंट स्टार्ट। पेमेंट करनी है, पेमेंट करनी है तो सबसे पहला रूल है आपको आईजीएसटी का अगर आपके पास क्रेडिट है, अगर आपके पास आईजीएसटी का क्रेडिट है तो सेट ऑफ करने के लिए सबसे पहले इसको किल करना पड़ेगा। किल समझते हैं, खत्म करना पड़ेगा। जब तक ये क्रेडिट खत्म नहीं हो जाता आप इन क्रेडिट्स को हाथ नहीं लगा सकते, हाथ नहीं लगा सकते। तो पहले क्या करें बेटा, खत्म करें। और खत्म करने का रूल सीधा है, सब पहले अपने परिवार की पेमेंट करते हैं। आईजीएसटी से पहले कौन से टैक्स की पेमेंट कर दूं, आईजीएसटी से। या तो सारा क्रेडिट खत्म हो चुका होगा या नहीं हुआ होगा। अगर नहीं हुआ होगा तो दूसरे नंबर पे पेमेंट किसकी हो जाएगी, पहले होता था दूसरे नंबर पे, फिर होता था तीसरे नंबर पे, अब ऐसा नहीं है। पहले आईजीएसटी से पेमेंट करो आईजीएसटी की, अगर क्रेडिट बच गया तो इन दोनों की पेमेंट एनी मैनर में कर सकते हो। एनी मैनर सर समझ नहीं आया, दिल करे तो सारी इसकी, दिल करे तो सारी इसकी, दिल करे तो मल्टीपल प्रोपोर्शनेट में, दिल करे आपका ऐसा कर लो एडजस्ट। यस सर नो, ठीक है सर। सर एक बात बताओ, आप तो कह रहे हैं कि आईजीएसटी की पेमेंट करने के बाद क्रेडिट बच गया, अब उल्टा ले लो ना, आईजीएसटी की पेमेंट भी पूरी ना हो पाई और ये क्रेडिट खत्म हो गया, ये क्रेडिट खत्म हो गया, अब क्या करें? अब सबसे गंभीर केस है, अब कौन सा क्रेडिट यूज करें या क्रेडिट कौन सा यूज करें? एसजीएसटी तो पता है, लेकिन सीजीएसटी का जब यूज करेंगे तो तुम्हारे मन में क्या आएगा, पहले इसकी पेमेंट कर देते हैं ना। हमेशा अपने परिवार की पेमेंट पहले होती है, हमेशा। सर इस केस में सीजीएसटी पहले सीजीएसटी को पे करेगा, बच गया तो किसको पेमेंट करेगा? ये कभी भी इसको पेमेंट नहीं करता। एक और केस ले लेते हैं, एसजीएसटी, एसजीएसटी, एसजीएसटी को सबसे पहले पेमेंट करेगा, फिर आईजीएसटी को करेगा, कभी भी सीजीएसटी को। इस लाइन को तो हम ऐसे याद कर सकते हैं साहब कि सीजीएसटी और एसजीएसटी आपस में जानी दुश्मन है, ये कभी भी आपस में इंटर एडजस्ट नहीं होते हैं। क्या आपको मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? डुल, वेरी गुड, आज तो बात बन गई, आज बात बन गई। फिर इस चैप्टर में पीछे बता रखा है शॉर्ट नोट, सॉरी इससे पहले एक पॉइंट बता दूं, अगर आपने जीएसटी टाइम से जमा नहीं कराया, क्या नहीं कराया बेटा, टाइम से जमा नहीं कराया, तो गवर्नमेंट आपसे पैसा विद इंटरेस्ट लेती है। कैसे लेती है बेटा? With interest. और इंटरेस्ट की रेट क्या आगे लिख रखा है, not exceeding, not exceeding 18%।
तो एट प्रेजेंट चल भी कितना रहा है? 18 परसेंट। तो गवर्नमेंट को अगर आपने क्वेश्चन में लिखता है कि टाइम से पेमेंट नहीं हो रखी है तो आप इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करके गवर्नमेंट को देंगे। और रेट क्या रहेगी बेटा? 18 परसेंट। इस चैप्टर में आगे बता रखा है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर क्या होता है, हमें पता है। कहता है क्रेडिट लेजर क्या होता है, हमें पता है। और फिर लाइबिलिटी रजिस्टर क्या होता है, हमें पता है। फिर कैश लेजर में जमा कराने का तरीका बता रखा है, वहाँ पेमेंट कैसे डिपॉजिट कराते हैं, ये बिल्कुल वैसा ही होता है बेटा जैसे हमारा अकाउंट होता है। जब हमारे अकाउंट में हम पैसे डालते हैं तो हमारा अकाउंट क्या होता है? क्रेडिट। और जब इसे पेमेंट होती है आगे तो ये क्या हो जाता है? डेबिट। यस और नो? इस डेबिट क्रेडिट वाली बात को एक थोड़ा सा और समझते हैं दोबारा। यहां पे था लाइबिलिटी रजिस्टर, क्या था बेटा? ये क्या था? कैश लेजर। ये क्या था? Credit ledger. जितनी परचेज करता जाऊंगा, गर्वित यहां देख बेटा, जितनी परचेज करता जाऊंगा मां कसम ये अकाउंट क्रेडिट होगा। जितना कैश लेजर में और पैसा डिपॉजिट कराता चला जाऊंगा ये अकाउंट भी क्या होगा? क्रेडिट होगा। इसका बाय डिफॉल्ट डेबिट बैलेंस होता है। लेकिन जब ये, जब यहां से पैसा जाएगा, हम इसको सेट ऑफ करेंगे, इसको क्या करेंगे? सेट ऑफ करेंगे, या पैसा डाल के यहां से पैसे की पेमेंट करेंगे, पेमेंट करेंगे, तो इन दोनों केस में ये दोनों अकाउंट तो क्या हो जाएंगे? डेबिट, और ये अकाउंट अपना क्या हो जाएगा फिर? क्रेडिट। क्या आपको ये बात समझ में आ गई या नहीं आई? इस चैप्टर के अंदर मूल जो चीजें थी, कल इसको थोड़ा सा और डिटेल्ड के अंदर थ्योरी मैच कराऊंगा, वहां प्रकाश डालेंगे। इस चैप्टर के अंदर इससे ज्यादा कुछ भी नहीं था। इसका नाम था बेटा पेमेंट ऑफ जीएसटी। अगला चैप्टर बताओ कौन सा है? अगले चैप्टर का नाम है टाइम ऑफ सप्लाई। क्या नाम बेटा? Time of supply. कल की क्लास में जिसकी मैंने रिकॉर्डिंग नहीं करी है, आपको ये कुछ कुछ चैप्टर समझा दिया था। सबसे पहले तो ये बताया था टाइम ऑफ सप्लाई चैप्टर क्यों पढ़ा जाता है, बताओ साहब। एक ट्रांजैक्शन, इस बंदे ने इस बंदे के साथ कोई ट्रांजैक्शन अगर करी है, कोई ट्रांजैक्शन अगर करी है तो जरूरी नहीं सारे काम एक दिन में हो गए होंगे। एक दिन आया था माल देख के चला गया, एक दिन आया फिर माल को अलग करके चला गया, फिर एक दिन आया पार्ट में पेमेंट कर दी, फिर एक दिन हमारा इनवॉइस कट गया, फिर आया दुकान पे पूरी पेमेंट करके चला गया, और फिर लास्ट डे उसको क्या होगी? डिलीवरी होगी। भाई साहब ये अलग अलग डेट के काम है सारे। माल किसी दिन देखा, अलग किसी दिन करवाया, पार्ट में पेमेंट कभी करी थी, इनवॉइस कभी कटा था, फुल पेमेंट कभी आई थी, डिलीवरी कब हुई थी। लेकिन जीएसटी इतनी फेज में चार्ज थोड़ी करना है। जीएसटी तो एक पर्टिकुलर टाइम पे चार्ज कर लिया जाएगा। कब, कौन सा है वो पर्टिकुलर टाइम, वो टाइम कौन सा है साहब जिस पे जीएसटी चार्ज करने की और आगे जमा करने की लायबिलिटी आपके सर आ जाएगी, इसलिए पढ़ा जाता है चैप्टर कौन सा? Time of supply. आधे गधे हैं जिनको यही नहीं पता है चैप्टर क्यों पढ़ते हैं। मेरे हिसाब से आपको क्लियर होगा, क्लियर होगा बेटा। तो टाइम ऑफ सप्लाई के अंदर फटाफट आगे चलते हैं।
याद करो टाइम ऑफ सप्लाई चैप्टर से क्वेश्चन आएगा कंफर्म, फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है, बहुत छोटा चैप्टर आएगा, डेट निकालनी होती है, 99% आंसर which ever is earlier होगा। क्या होगा? हमेशा अर्लीस्ट डेट आपकी क्या आ जाएगी, आंसर आ जाएगा। इस चैप्टर को बड़े ध्यान से कवर करना। टाइम ऑफ सप्लाई तीन चीजों का निकलता है। टाइम ऑफ सप्लाई तीन चीजों का निकलता है साहब। एक निकलता है गुड्स का, एक निकलता है सर्विस का, और एक निकलता है बेटा वाउचर का। किसका निकलता है बेटा? वाउचर का। तीनों के टाइम ऑफ सप्लाई दोनों मोड से निकलते हैं। आपको पता है ना, मोड दो होते हैं, एक reverse charge, normal charge. Goods का भी नॉर्मल चार्ज में टाइम ऑफ सप्लाई अलग है, रिवर्स चार्ज में अलग है। सर्विस का भी नॉर्मल चार्ज में अलग है, रिवर्स चार्ज में अलग है। बधाई हो, वाउचर चाहे हो नॉर्मल चार्ज, चाहे हो रिवर्स चार्ज, चाहे हो वाउचर गुड्स का, चाहे हो वाउचर सर्विस का, सबका एक ही तरीके से निकलता है टाइम ऑफ सप्लाई। कल की क्लास में मैंने आपको सर्विस का रिवर्स चार्ज सिखा दिया था, मैंने गुड्स का रिवर्स चार्ज सिखा दिया था, रिवर्स चार्ज का मतलब टाइम ऑफ सप्लाई ढूंढना सिखा दिया था। तो आज की क्लास में क्या बचा हुआ है? आज की क्लास में हमें टाइम ऑफ सप्लाई ढूंढना है गुड्स का, लेकिन किस केस में? नॉर्मल चार्ज अगर होता तो गुड्स का टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकलेगा, सर्विस का नॉर्मल चार्ज में टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकलेगा, और फिर वाउचर का। वाउचर का मैं सिखा चुका हूं, फिर भी तुम्हारे से एक बार रिवाइज करवा दूं, वाउचर का टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकलता है। सर कभी न कभी ये वाउचर किया गया था इशू, इस वाउचर को कूपन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है बेटा? कूपन। जिस दिन ये वाउचर जारी किया गया था, इशू किया गया था, काटा गया था, उस दिन देखा जाता है क्या आपको एडवांस में सप्लाई का पता है? सप्लाई उसी दिन क्या आइडेंटिफिएबल वर्ड क्या बेटा? गर्वित ये फिएबल होता है, फाइबल होता है। गंदा गंदा यहां से मार दो एक बार। आइडेंटिफिएबल है, उस सप्लाई का पता है या वो सप्लाई अनआइडेंटिफिएबल है, उसका पता नहीं है। आइडेंटिफिएबल का मतलब कल बताया था, जो वाउचर दिया है साहब आज ही पता है इस वाउचर का क्या किया जा सकता है। सौ रुपए का वाउचर दिया, इससे आप अपना फोन रिचार्ज करा सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। तो पहले दिन पता वो क्या करेगा। इसका टाइम ऑफ सप्लाई निकलना, निकालना है तो डेट ऑफ इश्यू, जिस दिन ये वाउचर काटा था, जारी किया था, वही बन जाएगा टाइम ऑफ सप्लाई। यस और नो? बहुत बढ़िया। अगर पता ही नहीं है, सौ रुपए का कूपन तो दे दिया और बोल दिया मल्टी यूज कर सकते हो, मूवी देख सकते हो, ब्रह्मास्त्र, पिज्जा खा सकते हो, घर लेके जा सकते हो, गाड़ी खरीद सकते हो, डीजल डलवा सकते हो, मर्जी तुम्हारी साहब। इस केस पे वर्ड आ जाएगा डेट ऑफ रिडीम, जिस दिन वाउचर को यूज करेगा वो दिन मान लिया जाएगा टाइम ऑफ सप्लाई। यस और नो? इन दोनों के अंदर बहुत गंभीर बातें जो हम समझेंगे, बड़े ध्यान से सुनना। ये दोनों बातें समझते ही हमारा कौन सा चैप्टर हो जाएगा? टाइम ऑफ सप्लाई। करें स्टार्ट? हाँ भाई, इन दोनों का ध्यान से सुनना, इन दोनों का टाइम ऑफ सप्लाई निकालने से पहले, बाद में निकलेगा time of supply, normal charge का टाइम ऑफ सप्लाई डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि हमें इनवॉइस कब काट देना चाहिए। ओ माय गॉड, ये कॉन्सेप्ट जब तक नहीं होगा टाइम ऑफ सप्लाई नहीं निकल सकता साहब। इसका मतलब इनवॉइस जारी करने का भी कॉन्सेप्ट है। फटाफट एक बार वही समझ लेते हैं, ध्यान दें। रिवर्स चार्ज में ऐसा नहीं था, रिवर्स चार्ज में ऐसा तो सर एक बार सिखा दो ना, इनवॉइस कब तक इश्यू करना होता है। मैंने कहा सिखा देता हूं। इनवॉइस कब तक जारी करना होता है, या तो इनवॉइस किसका बेटा, गुड्स का, या इनवॉइस किसका है, सर्विस का। इनवॉइस गुड्स का है तो हमारा डिपार्टमेंट बोलता है क्या, कहता है भाई जब जिस दिन आपने माल की डिलीवरी दी है उसको बोलते हैं डेट ऑफ डिलीवरी। मैंने कहा बोलते हैं। कहता है इस दिन या इससे पहले इनवॉइस कट जाना चाहिए। सर इंग्लिश में बोलोगे? मैंने कहा हाँ, ऑन और बिफोर बोल दूं, ऑन और before the date of delivery, जिस दिन सामान की डिलीवरी दी है उस दिन या उससे पहले इनवॉइस हर हालात में कट जाना चाहिए। कॉन्सेप्ट क्लियर? ये गुड्स के केस में बेटा, किसके केस में? गुड्स के केस में। सर्विस के केस में इनवॉइस कब तक कट जाना चाहिए? सर्विस के केस में इनवॉइस कब तक कट जाना है, इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना है। जिस दिन आपने सर्विस कंप्लीट कर दिया, सर्विस दे दी, इसको बोलते हैं date of completion, date of completion of service. जिस दिन आपने सर्विस दी उस डेट के, उस डेट के आगे लेकर का within, within thirty days, within thirty days आपको इनवॉइस काट देना है साहब। तो ये कॉन्सेप्ट इससे अलग हुआ ना। गुड्स के केस में इनवॉइस कब काट देना है? डिलीवरी देने वाले दिन या उससे पहले काट देना है? सर्विस के केस में डिलीवरी हो चुकी, हाँ हो चुकी, सर्विस की डिलीवरी नहीं होती, कंज्यूम होता है। जिस दिन आपने सर्विस कंप्लीट करी उसके तीस दिन के अंदर अंदर आपको क्या कर देना है? इनवॉइस काट देना है। पक्का कंफर्म? ठीक है सर। इसका टाइम ऑफ सप्लाई यही निकल सकता है दो केस करके, निकाल के दिखाऊं। कहता तीस दिन के अंदर इनवॉइस काट देना चाहिए, तो दो ही केस बनेंगे, या तो विद इन थर्टी डेज इनवॉइस कटा होगा इश्यूड, या नहीं कटा होगा नोट इश्यूड। तीसरा तो केस ही नहीं हो सकता साहब, तीसरा तो केस ही नहीं होता, या तो इनवॉइस कटा है या इनवॉइस नहीं कटा है। सबसे इंपॉर्टेंट किसी भी सप्लायर के लिए, किसी भी मैन्युफैक्चरर के लिए, किसी भी सर्विस प्रोवाइडर के लिए डेट ऑफ पेमेंट होती है साहब। किसको चाहिए? रोकड़ा, रोकड़े वाली डेट। दोनों केस में डेट ऑफ पेमेंट लिख लो यहां भी और डेट ऑफ पेमेंट लिख लो यहां भी, लिख लो पेपर में टाइम ऑफ सप्लाई निकालने के लिए दोनों जगह डेट ऑफ पेमेंट लिख लो, चाहे इशूड का केस हो चाहे नोट इशूड का केस हो। अगर इनवॉइस टाइम से इश्यू हो गया है तो इनाम इनवॉइस को देंगे, तो यहां लिखा जाएगा डेट ऑफ इनवॉइस।
और अगर इनवॉइस टाइम से हुआ ही नहीं तो पिछवाड़े पे मारी लात तू भाग, कौन बचा? डेट ऑफ कंप्लीशन। पूरे टाइम ऑफ सप्लाई में हमेशा क्या देखा जाता है? अर्लियर। यहां भी क्या देखा जाएगा? अर्लियर। अगर अर्लियर देखा जाएगा तो जो भी डेट निकल के आए वही आपकी क्या बन गई? टाइम ऑफ सप्लाई। यहां क्या बन गई आपकी? टाइम ऑफ सप्लाई। बधाई हो, सर्विस का केस हो और नॉर्मल चार्ज हो तो मैं इनवॉइस इशू करने का कॉन्सेप्ट भी पता लग गया और साथ के साथ टाइम ऑफ सप्लाई का कॉन्सेप्ट भी पता लग गया। यस और नो? बोलो भाई। इसी चीज को पीछे वाले पेज पे लिखवा सकते हो, यहां लिखवा सकते हो। चलो नेक्स्ट पे लेते हैं, फटाफट बताओ बेटा। टाइम ऑफ सप्लाई मुझे बताओ, गुड्स के केस में, सर्विस के केस में, सर्विस के केस में टाइम ऑफ सप्लाई कैसे निकलेगा? तुरंत लिखेंगे, इनवॉइस देखा जाएगा। क्या invoice within with in thirty days, कहां से thirty days? Date of completion of service से इश्यू हुआ है, या तो इश्यू होगा या नॉट इश्यूड होगा। अगर नॉट इश्यूड होगा, दोनों जगह पेपर में क्वेश्चन निकालने का तरीका, date of payment, date of payment किसके साथ कंपेयर करेंगे? यहां डेट ऑफ इनवॉइस, यहां date of completion, whichever is earlier, whichever is earlier. क्या निकल के आया? क्या निकल के आया? रट्टेबाज ध्यान दें, सब जगह अर्लियर है। तो तीन ही तो डेट होती हैं, या तो पेमेंट वाली डेट होती है, या जिस दिन सर्विस कंप्लीट कर दी, या जिस दिन बिल काट दिया। तीनों में से क्या देखना हमेशा अर्लियर, वही आपका आंसर होगा। गुड्स के केस में, गुड्स के केस में हमारा डिपार्टमेंट कहता है मैं पेमेंट की बात नहीं करूंगा, मैं पेमेंट की बात नहीं करूंगा, मैं गुड्स का टाइम ऑफ सप्लाई अलग तरीके से निकालूंगा। मैंने कहा बता कैसे? मेरे बच्चे फॉर्मूले की वेट में कहता दो चीजें याद रख लें, आपके बच्चे क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता। एक, जिस दिन इनवॉइस काटा, डेट ऑफ एक्चुअल इनवॉइस, जिस दिन एक्चुअल में इनवॉइस काटा वो डेट लिख लो, मैंने कहा लिख ली। और कहता है एक जिस दिन काट देना चाहिए था, अब वो तुम्हें पता होना चाहिए गुड्स के केस में इनवॉइस कब तक काट देना चाहिए था, up to the date of delivery. तो इस बात को मैं दो तरीके से लिख सकता हूं, date of invoice to be issued, जिस दिन इनवॉइस काट देना चाहिए था, और इतना लंबा याद ना करो तो लिख सकते हैं डेट ऑफ डिलीवरी, जिस दिन माल दिया, क्योंकि यहीं तक तो कट जाना चाहिए था लास्टली, यहां के बाद कटा होगा, पहला कटा होगा पता लग जाएगा। माल दिया है 20 अगस्त को, डेट बताओ ये कौन सी कहलाएगी, डेट ऑफ डिलीवरी। इनवॉइस कटा है 24 अगस्त को, ये टाइम से नहीं कटा है, बाद में कटा है। इन दोनों डेट में हमेशा देखा जाएगा क्या, ये दो डेट लिखनी है, पेमेंट वो जानबूझ के बीच में घुसाएगा। इस दिन पेमेंट आई है, एडवांस पेमेंट इस दिन आ गई थी, पार्ट पेमेंट बाद में आई है, इतनी पेमेंट पहले है। पेमेंट देखनी है सर्विस के केस में, पेमेंट देखनी है, पेमेंट देखेंगे रिवर्स चार्ज के केस में, लेकिन पेमेंट गुड्स का केस है और नॉर्मल चार्ज का केस है तो पेमेंट नहीं आती साहब। सिर्फ दो चीज लिखनी है, क्या? जिस दिन एक्चुअल इनवॉइस और जिस दिन गुड्स डिलीवरी की थी, विच एवर इज अर्लियर। बधाई हो, आपका क्या निकल के आ जाएगा? टाइम ऑफ सप्लाई। यस और नो? पक्का? ठीक। एक कॉन्सेप्ट और करा देता हूं बेटा, तुमने वाउचर का सीख लिया, तुमने गुड्स का सीख लिया, तुमने सर्विस का सीख लिया। तुम एक बात बताओ, जो एडिशनल कंसीडरेशन मिलता है, जो एडिशनल कंसीडरेशन मिलता है उसका टाइम ऑफ सप्लाई कौन निकालेगा? सर हम समझे नहीं। पचास हजार रुपए का तुमने माल बेचा था, इसका टाइम ऑफ सप्लाई, ये गुड्स है, इसका टाइम ऑफ सप्लाई तो मैंने सिखा चुका कैसे निकलेगा। ये पचास हजार रुपए टाइम से रिसीव नहीं आए, डेढ़ महीने बाद बीस हजार रुपए का ब्याज आ गया। क्या आ गया? इंटरेस्ट। इस इंटरेस्ट को जीएसटी में एडिशनल कंसीडरेशन बोला गया है। क्या बोला गया है? ध्यान दें, ये धंधे वाला इंटरेस्ट नहीं है कि मैंने लोन दिया था, लोन का इंटरेस्ट है, वो इंटरेस्ट नहीं है साहब। गुड्स बेची थी, माल लेट आया, सॉरी पेमेंट लेट आई है, ये उसका इंटरेस्ट। वैल्यू सप्लाई ने एक ठप्पा लगा दिया, हाँ इस पे जीएसटी लगेगा, लगा दिया, ठीक है। लेकिन लगेगा कब, ये बात तो टाइम ऑफ सप्लाई बताएगा ना साहब। लगेगा कब, ये बात कौन बताएगा? Time of supply. तो टाइम ऑफ सप्लाई इसके बारे में क्या बोलता है? कहता है कोई भी एडिशनल कंसीडरेशन हो, चाहे हो फाइन, चाहे हो फीस, चाहे हो इंटरेस्ट। मैंने कहा अच्छा। कहता जिस दिन ये रिसीव होंगे ना, डेट ऑफ रिसीव्ड, जिस दिन ये रिसीव हुए हैं आपको, सप्लायर को जिस दिन ये बीस हजार रुपए मिल गए, वही डेट बन जाती है क्या? Time of supply. सर ये किसका केस था? मैंने कहा चाहिए गुड्स का केस हो, चाहे सर्विस का केस हो, कहीं भी एडिशनल कंसीडरेशन आपको आया हो तो टाइम ऑफ सप्लाई निकालने का एक ही तरीका है, डेट ऑफ रिसिप्ट। जिस दिन वो चीज आपको मिल गई वही दिन क्या मान लिया जाएगा? टाइम ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। समझ में आया नहीं आया? बोलो भाई, शाबाश। दो कॉन्सेप्ट और सिखाता हूं, फिर इसके बाद टाइम ऑफ सप्लाई भी क्या कर दूंगा, खत्म। फिर करेंगे बेटा क्या, मीनिंग स्टार्ट, और फिर ई वे बिल, और आज का टॉपिक फिनिश। लगभग कितने मिनट हो गए हमें? इकतालीस मिनट हुए हैं साहब, और तीन चैप्टर साफ हो गए। और क्या समझ में आया तुम्हें टाइम ऑफ सप्लाई? हो सकता है इतनी क्लैरिटी उस टाइम पे भी ना आई हो जिस टाइम पे हमने ओरिजिनल लेक्चर करे हो। बहुत सारी चीजें रिवीजन में क्लियर हो जाती हैं। अब गुड्स का केस क्लियर है, गुड्स का रिवर्स चार्ज क्लियर है, सर्विस का नॉर्मल केस क्लियर है, सर्विस का रिवर्स चार्ज क्लियर है, वाउचर का केस क्लियर है, एडिशनल कंसीडरेशन का केस क्लियर है, लेकिन एक चीज क्लियर नहीं है, क्या? Date of payment. Date of सब कई बार क्या होता है, पेमेंट की जो डेट है वो उलझा देता है। अगर पेमेंट की एक ही डेट बता रखी है बेटा तो कोई, तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पेमेंट की डेट अगर उलझा के बता रखी है तो समस्या है ना। यस सर, समस्या है।
आपको पेमेंट की डेट ऐसी दे रखी है, दो अगस्त को वो चेक दे के गया, चेक दे के गया, वो चेक आठ अगस्त को क्लियर हुआ। क्या हो गया? अकाउंट में क्लियर हो गया। अब पेमेंट की डेट कौन सी मानी? थोड़ा सा कंफ्यूजन आया ना, तो ऐसा कंफ्यूजन पेपर में भी तो आ सकता है। ये कंफ्यूजन ही तो नहीं चाहिए साहब। कॉन्सेप्ट बोलता है date of bookish entry, date of bookish entry. जिस दिन आपने चेक आया होगा, चेक आते ही चेक रिसीव्ड की एंट्री डाली होगी, मैंने कहा डाली है। कहता वो डेट होती है बुकिश एंट्री की डेट, मैंने कहा लिख ली। और बता, कहता है कि होती है date of actual credit, actual credit, जिस दिन अकाउंट में पैसा क्रेडिट हो गया था साहब, मैंने कहा ठीक है। कहता हमेशा इनका क्या देखोगे, अर्लियर देखोगे, जो भी अर्लियर में डेट निकल के आएगी आपको एग्जाम के लिए वही डेट माननी है, डेट ऑफ पेमेंट। मैंने कहा इसमें नया क्या था, हमेशा एंट्री पहले होएगी और चेक क्लियर तो बाद में ही होएगा, तो फिर ये कॉन्सेप्ट बताने की क्या जरूरत थी, इतना ही बोल देते डेट ऑफ बुकिश एंट्री।
कभी एंट्री करना भी तो बड़ा है।
ऐसा भी तो हो सकता है आप एंट्री करना भूल गए, क्रेडिट पहले हो गया, बैंक का मैसेज आया, अकाउंट में पैसे आए, ओ चेक की एंट्री करनी रहेगी, बाद में एंट्री डाल दी, तो केस तो कोई भी हो सकता है, इसलिए कॉन्सेप्ट नहीं बोलना। Bookish and actual credit whichever is earlier, बाहर निकल के आया टाइम ऑफ सप्लाई, आधो ने तो अमर ली थी, हम टाइम ऑफ सप्लाई नहीं ढूंढ रहे, यहां देख रहे थे अगर दो तीन डेट्स दे रखी हैं तो डेट ऑफ पेमेंट को कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है। क्लियर, ये पॉइंट भी हो गया। नेक्स्ट बेटा सुनो ध्यान से, अब एक कॉन्सेप्ट है हजार रुपए तक के एडवांस का, हजार रुपए तक के एडवांस का एक कॉन्सेप्ट है, ये लास्ट कॉन्सेप्ट है, उसके बाद ये चैप्टर धराशायी हो गया, नेस्तनाबूद हो गया ये चैप्टर, तो हमें सिर्फ प्रैक्टिस करनी है और चैप्टर ओवर। हजार रुपए तक का क्या कॉन्सेप्ट है साहब, अगर सप्लायर के पास या सर्विस प्रोवाइडर के पास एडवांस आया है और ये एडवांस अप टू हजार रुपए तक का आया है, कहां से हजार एक्स्ट्रा आया है, इनवॉइस वैल्यू को देखते हुए आया है। सर थोड़ा सा कम समझ में आया, मैंने कहा मैं समझाता हूं ना अच्छे से। एडवांस दो प्रकार का होता है, एडवांस दो प्रकार का, तो जो एडवांस तुमने सुन रखा है मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा, तुमने तो एडवांस कौन सा सुन रखा है साहब, माल लेना है, मैंने कहा लेना है, कुछ पेमेंट दे जाओ जी एडवांस में, कि माल अभी तक नहीं दिया है, लेकिन दस हजार रुपये एडवांस में बुकिंग अमाउंट जमा करा दिया, इसी को तो एडवांस बोलते हैं। ये मैं उस एडवांस की तो बात ही नहीं कर रहा। मैंने कहा सर अगला बैच में आप हमें इंटर का टैक्स पढ़ा देंगे, मैंने बेटा टाइम नहीं है, बहुत मुश्किल है और नहीं तो सीट भी नहीं मिलेगी। कहते सर आप इतने तो बड़े टीचर भी नहीं हो। मैंने कहा जैसा मर्जी मान लो। तो आपने कहा सर एक काम करो पांच हजार रुपये एडवांस पकड़ लो, हमारी सीट कंफर्म। क्लियर, ये क्या हो गया एडवांस। हम इस एडवांस की बात नहीं कर रहे साहब, हम इस एडवांस की बात कर रहे हैं जो चिल्लर की वजह से हमारे पास आ गया, चिल्लर की वजह से। फॉर एग्जाम्पल मैंने तुम्हें पढ़ाया तो मैं हूं सर्विस प्रोवाइडर और तुम सारे हो सर्विस रिसीवर। मेरी टैक्स की फीस थी बेटा चौदह हजार आठ सौ अस्सी रुपए। कितनी बेटा? चौदह हजार आठ सौ अस्सी। एक बच्चा आया और उसने पंद्रह हजार रुपए पकड़ा दिए, कहता सर छुट्टे नहीं है। चौदह हजार आठ सौ अस्सी इनवॉइस में लिखा हुआ है, मेरे पास पेमेंट आ गई है पंद्रह हजार, मुझे बताना कितना एक्स्ट्रा आई।
120 रुपए साहब एक्स्ट्रा आ गए हमारे पास। मैंने कहा आ गए, ये 120 रुपए एडवांस आया है आपके पास, सप्लायर के पास या सर्विस प्रोवाइडर के पास, और ये हजार रुपए तक का है, उससे ज्यादा है। इनवॉइस वैल्यू के डिफरेंस का हजार रुपए तक का डिफरेंस का अगर आपके पास एडवांस आ जाए चिल्लर की वजह से, तो बेटा एडवांस तो आ गया, एडवांस तो आ गया। और सर्विस के केस में आपको पता ही होगा, सर्विस के केस में एक भसड़ है, क्या? Date of payment, date of invoice और date of completion, whichever is earlier, और दो तीन डेट को उल्टा पुल्टा करके अर्लियर देखते हैं। इस, इस 120 रुपए के लिए आज ही टाइम ऑफ सप्लाई निकल आएगा और आज ही इसके ऊपर जीएसटी जमा कराना पड़ जाएगा। बोलो हाँ। अरे एक्स्ट्रा पेमेंट आ गई भाई, 120 रुपए की क्या मैंने सर्विस दी है? नहीं दी है। तो सबसे पहले क्या आ गई? डेट ऑफ पेमेंट आ गई। डेट ऑफ पेमेंट आ गई तो ये तो बन जाएगा टाइम ऑफ सप्लाई। सर ये तो बमुश्किल हमें अकाउंटिंग तो ज्यादा की करनी पड़ जाएगी। इस 120 रुपए के लिए बाकायदा बिल काटो, जीएसटी कैलकुलेट करो, बंदे से लो, गवर्नमेंट को जमा कराओ, अभी तक काम हमने किया ही नहीं है। ये चिल्लर एडवांस अगर आ जाते हैं तो आपको इसका टाइम ऑफ सप्लाई अभी नहीं निकालना, अभी नहीं निकालना। आपके पास एक ऑप्शन है, आपके पास क्या है एक ऑप्शन। आपका दिल करे ना किसी दिन जब इसे 120 रुपए के लिए बिल काटो, बिल काटो मतलब इनवॉइस काटो, इनवॉइस, डेट ऑफ इनवॉइस, या तो उस दिन बना लेना टाइम ऑफ सप्लाई, ऑप्शन है। और या कभी 120 रुपए के लिए कभी फ्यूचर में आप सर्विस दो तो आप एडजस्ट करोगे 120, तो डेट ऑफ सर्विस या कंप्लीशन उस दिन के हिसाब से बना लेना। मतलब तुम्हारे पास ऑप्शन है इनवॉइस या कंप्लीशन के हिसाब से टाइम ऑफ सप्लाई निकालेंगे रादर देन पेमेंट, क्योंकि पेमेंट तो आ चुकी है ना। नट शेल में कॉन्सेप्ट को खत्म करते हैं। नॉर्मल अगर एडवांस आता है सर्विस के केस में तो वही डेट टाइम सप्लाई होती है, ये सर नो। अगर एडवांस सबसे पहले आ गया और सर्विस का केस है तो पेपर में चेक नहीं करना है, वही डेट क्या बन जाएगी उतने अमाउंट के लिए, टाइम ऑफ सप्लाई। इस केस में आता होगा एडवांस, लेकिन ये वाला एडवांस नहीं था। बसड़ मच जाएगी साहब, अकाउंटिंग बढ़ जाएगी, इसलिए ऑप्शन दे रखा क्या, अगर आपको पास इनवॉइस वैल्यू से थोड़ा सा एक्स्ट्रा हजार रुपए तक का एडवांस आया है तो उसका टाइम ऑफ सप्लाई आप पेमेंट के अकॉर्डिंग नहीं निकालोगे, आपको ऑप्शन दे दिया, दिल करे तो इनवॉइस के अकॉर्डिंग निकाल लेना और दिल करे तो कंप्लीशन के अकॉर्डिंग निकाल लेना। सही समझ में आया नहीं आया? हो सकता है आपको पिछली बार ना समझ में आया हो। हाँ, और अखिल होता तो ऐसा ये भी कह सकता, कुछ नए बच्चे क्लास में लड़कियां आई हैं तो ओह कैमरा भी चालू है, आपने बहुत बेहतर पढ़ाया है आज, अभी से पहले ऐसा नहीं समझाया था, मैंने समझाया तो पहली बार भी वैसा ही था, लेकिन बहुत सारी चीजें रिवीजन में क्लियर होती हैं। बेटा मेरा टाइम ऑफ सप्लाई क्या हो गया, खत्म हो गया। अब बताओ चैप्टर कौन सा, लो बेटा मीनिंग।
सर ये जीएसटी इतना ही आसान है क्या? हाँ, स्टार्टिंग में समझाने में टाइम लगा था, अगर रिवीजन ढंग से करें तो सुबह बैठ जाएं तो शाम को जीएसटी पैक करके उठ जाएंगे। है ही क्या इसमें? अगर समझाने वाले का तरीका सही है और समझने वाला भी सही है, अगर दोनों सही है तो जीएसटी 40 नंबर में से 35 नंबर पैक किए जा सकते हैं। लेकिन समस्या क्या है, समझाने वाले जितना खत्म है ना, समझने वाले उससे भी खत्म है, तो दोनों साइड से खत्म होंगे तो विनाश होएगा। मीनिंग ऑफ सप्लाई, लो साहब हमें इसको समझना। एक बार कैमरा पॉज करके एक मिनट का ब्रेक लूंगा, मैं पानी पी लेता हूं। पॉज करना मुझे आता है नहीं आता, एक बार ये चेक कर लूं। चलिए आफ्टर ब्रेक हम स्टार्ट करते हैं। नाम है चैप्टर का मीनिंग ऑफ सप्लाई। बेटा ध्यान दीजिएगा, जीएसटी वॉल्यूम चेक कर लूंगा और फिर से हेलो हेलो। जीएसटी लगता है सब सप्लाई पे, किस पे लगता है? क्या मैंने सेल लिखा है? अगर सेल लिखते तो लोग क्या कर लेते, आपस में एक्सचेंज कर लेते और जीएसटी से बच जाते, या नहीं? इसलिए जैसे कैपिटल गेन में एक वर्ड है सब ट्रांसफर, वहां भी सेल नहीं लिखा, ट्रांसफर कई सारी चीजें बताई, कहते सारी ट्रांसफर है। ऐसे जीएसटी के अंदर एक वर्ड चुन, चुन लिया उन्होंने सप्लाई। जीएसटी सप्लाई पे लगता है एंड सप्लाई इंक्लूड्स, इसमें बहुत सारी चीजें। तुझे सेल कहूं, तुझे बार्टर कहूं, तुझे एक्सचेंज कहूं, या तुझे क्या क्या कहूं, कुछ और चीजें भी थी इसमें, क्या थी देखना बेटा एक बार।
Transfer rental
ट्रांसफर कहूं या तुझे रेंटल कहूं या तुझे लीज कहूं, कितनी सारी बातें आ गई। कहता तू अपने कुछ भी नाम रख सकती, मेरे लिए एक ही नाम है, क्या है? तुझे सेल कहूं, बार्टर कहूं, एक्सचेंज कहूं, ट्रांसफर कहूं, रेंट कहूं, लीज कहूं, कुछ भी कहूं, तू है क्या? सप्लाई। सबके ऊपर क्या लगेगा? जीएसटी। पहली बात हम पढ़ रहे हैं बेटा सप्लाई का मीनिंग। अब जो सप्लाई है ना, ये सप्लाई है, ये कहती है मैं दो बंदों के बिना मर जाऊंगी, इन दो के बिना मेरा एग्जिस्टेंस नहीं है। मैंने कहा वो बंदे कौन है? कहती दो दो बॉयफ्रेंड मेरे साथ होंगे तो मैं सप्लाई कहलाऊंगी, अदरवाइज मैं सप्लाई नहीं बन सकती। पहले बॉयफ्रेंड का नाम है कंसिडरेशन, क्या नाम है? और दूसरे बॉयफ्रेंड का बेटा नाम है furtherance of business, for the purpose of business. Furtherance लिखूं या पर्पज लिखूं? बच्चे का रिक्वायरमेंट है, कहता है फर्दरेंस लिखो, मजाक चल रहा है, okay. Furtherance of business. Supply कहती है मैं सप्लाई जब बनूंगी जब कंसिडरेशन होना चाहिए और बिजनेस पर्पज होना चाहिए, तब मैं बनूंगी सप्लाई, और दोनों मेरे को साथ चाहिए, दोनों बॉयफ्रेंड सेम टाइम पे साथ चाहिए। अब हमारा जीएसटी एक्ट कहता है तेरे एक एक बॉयफ्रेंड तेरे से छीन के भी दिखाऊंगा और तुझे फिर भी सप्लाई बना के दिखाऊंगा। करें स्टार्ट? ठीक है। क्या बोलता है, अगर इंपोर्ट हुई है सर्विस, इंपोर्ट हुई है सर्विस, सर्विस का इंपोर्ट का मामला है और कहता है फॉर कंसीडरेशन है, क्या है बेटा?
आगे लिखता है फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो चाहे ना हो, हमें फर्क नहीं पड़ता, जा तुझे मान लिया सप्लाई। जो अब तक इठला रही थी कि दो चाहिए, उसको औकात पे ला दिया है कि कंसिडरेशन है ना तो अभी तू सप्लाई बनेगी। फिर वो कहती सप्लाई मेन तो मेरा कंसिडरेशन है, इसके बिना तो मैं जी नहीं सकती। मैंने कहा ले एक लात और ले। कुछ सर्विसेज, कुछ सर्विसेज शेड्यूल नंबर वन में, किसमें बेटा? शेड्यूल नंबर वन में ऐसी दे रखी हैं जिनको डीम्ड सप्लाई का नाम दिया गया है, जिनको डीम्ड सप्लाई का नाम दिया गया है, और इसमें सारे वो केसेस हैं जहां पे कंसीडरेशन ही नहीं है, कंसीडरेशन ही, और उसको बोल दिया कंसीडरेशन भी नहीं होगा और फिर भी तेरे को सप्लाई मानेंगे। क्या आपको तीन अलग अलग बातें समझ में आई? मैं इसको समअप करता हूं बेटा मीनिंग ऑफ सप्लाई में। मैं समझा रहा हूं साहब आपको मीनिंग। मीनिंग ऑफ सप्लाई का पहला पार्ट मैं कहता हूं supply includes, supply includes. Supply में क्या क्या आएगा? सेल आएगा, बार्टर आएगा, एक्सचेंज आएगा, रेंट आएगा, लीज आएगा, ट्रांसफर आएगा एंड एटसेट्रा। लेकिन क्या चाहिए साथ में? फॉर अ कंसीडरेशन, कंसीडरेशन होना चाहिए एंड फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। पहला क्लॉज ये बोलता है साहब, ये दो बंदों के बिना कह रही थी मैं सप्लाई नहीं बनूंगी, एक एक हटा के दिखाते हैं। वन ए क्लोज कहता है, शायद वन ए क्लोज नहीं है, इसी के अंदर फिर
सर ये बी है सर वन
इसी का दूसरा पार्ट कहता है अगर आपने इंपोर्ट की है सर्विस, क्या है बेटा? इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज। फटाफट बताओ क्या बोला आगे?
For a consideration.
फॉर अ कंसीडरेशन होना चाहिए, बिजनेस पर्पज हो, और जो बिजनेस पर्पज सॉरी हो चाहे ना हो हमें कोई मतलब नहीं है। तीसरा पॉइंट क्या बेटा याद रखने के लिए?
Activities
वो एक्टिविटी, वो चीजें जो बता रखी है शेड्यूल नंबर किसमें, वन में, जहां कंसीडरेशन हो चाहे ना हो, फिर भी तुझे क्या मान लिया जाएगा? सप्लाई। क्लियर बेटा? इसका मतलब तीन चीजें यहां बता रखी हैं। फिर इसका दूसरा पॉइंट जो क्लोज वन ए है, शायद क्लोज तुम अपने हिसाब से रेक्टिफाई कर लेना मे बी, कहता है भाई साहब एक शेड्यूल टू है, क्या है शेड्यूल टू? कहता है या तो मानी जाएंगी गुड्स या कोई चीज मानी जाएगी सर्विस। जो चीज गुड्स में आ गई वो सर्विस नहीं हो सकती, जो सर्विस होगी वो गुड्स नहीं हो सकती। मैंने कहा ये बात भी ठीक है। इसका बी टू क्लोज वो क्या बोलता है कि भाई साहब कुछ चीजें ऐसी हैं, कुछ एक्टिविटी ऐसी हैं, ना तो वो मानी जाएंगी गुड्स और ना वो मानी जाएंगी सर्विस। ये शेड्यूल थ्री में बता रखा है, काम बता रखा है शेड्यूल थ्री में बता रखा है, मतलब ये नेगेटिव लिस्ट की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है बेटा?
इतनी बड़ी चीज समझने के बाद पता लगता है सप्लाई की डेफिनेशन क्या है। इसका मतलब सर हम ये समझ में आ गया स्केड्यूल तीन प्रकार के हैं, स्केड्यूल तीन प्रकार के हैं जीएसटी के अंदर, schedule number one, schedule number two और स्केड्यूल नंबर थ्री। थ्री है नीदर गुड्स नॉर सर्विसेज, मतलब नेगेटिव लिस्ट, ना तो आप गुड्स हो और ना आप सर्विस हो। स्केड्यूल टू बोलता है ईदर गुड्स और सर्विस, या तो आप क्या हो गुड्स हो और या आप क्या हो सर्विस हो। और स्केड्यूल नंबर वन क्या बोलता है, कंसीडरेशन नहीं है, कंसीडरेशन नहीं है, फिर भी हम तुझे सप्लाई मान लेंगे, it means deemed supply, it means deemed supply. क्या आपको ये कहानी समझ में आ गई? सबसे इंपॉर्टेंट डीम्ड सप्लाई होता है स्केड्यूल नंबर वन। इसके चार केस हैं, एक केस, दो केस, तीन केस, चार केस। चार केस ऐसे होते हैं साहब जहां पे कंसीडरेशन ना भी होगा तो भी इसको सप्लाई मान लिया जाएगा। क्लियर करें स्टार्ट? ठीक है, पहला पॉइंट आप बताएंगे, डीम्ड सप्लाई का फर्स्ट पॉइंट स्क्रीन पर आप बताएंगे। Deemed supply, deemed supply first point बताइए साहब। परमानेंट वर्ड ध्यान सुनिए साहब, परमानेंट ट्रांसफर और डिस्पोजल किसका, बिजनेस की एसेट्स का, ऑन विच जिसके ऊपर आईटीसी आपने अवेल कर रखा था या बुक कर रखा था, और ऐसी जिस चीज को आप बिजनेस पर्पज के लिए लेके आए उसका आईटीसी भी आपने बुक किया और वो चीज आपने बिना कंसीडरेशन बिजनेस से बाहर निकाल दी, तो भी हम उसको सप्लाई मानते हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको लिया था उस टाइम पे, साहब मेरी एसी की दुकान है, मैं एसी कहीं से लाया हूंगा तो आगे एसी बेचता हूंगा, ये एसी मैं लाया हूं तो जिसने ये एसी मेरे को सेल करे हैं उसने मेरे से जीएसटी चार्ज किया होगा, उसका आईटीसी मैंने आती है अपने बुक्स में बुक कर लिया होगा। अब इसे ये एसी जब मैं आगे बेचूंगा तो जो कस्टमर से टैक्स लूंगा उसके साथ आईटीसी एडजस्ट करूंगा, यस और नो। लेकिन घर पे विधि को देखने के लिए आए हुए थे तो मेरी वाइफ कहती सबके घर में एसी लगी हुई है, एक एसी हमारे घर भी पहुंचाओ, अपने घर भी तो क्या होना चाहिए एसी। दुनिया कहती है आप एसी के डीलर हो, हमारे सारे कमरों में कूलर पड़े हैं और वो भी चल नहीं रहे, सबसे पानी लीक हो रहा है। मैंने कहा ठीक आज एक एसी भेज देता हूँ, क्या मैं एसी जो घर पे भेज रहा हूँ उसके लिए पैसे चार्ज करूँ मेरी वाइफ और बच्चों से? नो। तो ट्रांसफर हो गई परमानेंट, वो एसी एक दिन के लिए गया है क्या? मैंने कहा ठीक आज रिश्ते वाले आ रहे हैं एक दिन के लिए लगा ले कल उखाड़ ले जाऊंगा, ऐसा नहीं है। वर्ड क्या होना चाहिए? परमानेंट। आपने परमानेंट भेज दी, बिजनेस की एसेट भेज दी, घर पे भेज दी, कहीं भी भेज दी बिना कंसिडरेशन के, और जिसके ऊपर आपने आईटीसी ले रखा था, ये आईटीसी आपने ले तो लिया और तुमने आउटपुट सेल किया नहीं किसी को, तो एडजस्ट तो हुआ ही नहीं, तो तुम बिना काम का आईटीसी लेके, आईटीसी क्यों लिया जाता है? क्रेडिट एक लाइन में क्यों लिया जाता है? ताकि डबल टैक्सेशन ना हो।
इसको आप एडजस्ट करेंगे आउटपुट के साथ। आउटपुट तुम्हारा यहाँ पे बिका ही नहीं है, वो तो घर चला गया, तो फिर ये आईटीसी आपका किसी काम का नहीं है। मैंने कहा अच्छा, कहता है इसको रिवर्स करो। क्या करो? रिवर्स। अगर आपने यूज नहीं किया तो इसको काट दो, और यूज किया तो इतने पैसे कैश में हमारे पास जमा करा दो। जब जब ऐसा होगा आईटीसी रिवर्स होगा, लाइबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी, और लाइबिलिटी बढ़ जाएगी तो गवर्नमेंट के पास टैक्स पहुंच तो गया। तो ये पहला केस वो है। और मजे की बात, इतना दिमाग भी लगाने की जरूरत नहीं है। डीम्ड सप्लाई में टैक्स लगेगा नहीं लगेगा वो तुम्हारा मुद्दा ही नहीं है। तुम्हें तो क्या बताना है, सप्लाई बनी या नहीं बनी। तो पहला केस क्या है, कौन सा याद करोगे बेटा? परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business asset on which credit has been booked. Clear? ठीक है। दूसरा केस, दूसरा बेटा, अगर सप्लाई बिटवीन, सप्लाई बिटवीन हुई है किस किस के बीच में, डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में या रिलेटेड पर्सन के बीच में। ये डिस्टिंक्ट और रिलेटेड पर्सन अलग नहीं होते हैं, हमारे ही बंदे होते हैं, हमारी ब्रांच होती है। मैं मेरे ही हेड ऑफिस से दूसरे हेड ऑफिस में माल भेजूंगा तो अगर मैंने उनका अलग अलग रजिस्ट्रेशन ले रखा है और या वो अलग अलग स्टेट में तो अलग अलग रजिस्ट्रेशन होगा ही। जब आपस में माल जाता है तो मैं कंसिडरेशन चार्ज नहीं करता। गवर्नमेंट कहती है तू बेशक ना करे, तू बेशक कंसिडरेशन चार्ज ना करे, हमारे लिए ये भी क्या है, डीम्ड सप्लाई। क्या आपको दूसरा केस समझ में आ गया? तीसरा केस बोलता है साहब एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को, सर एम्प्लॉय एम्प्लॉय का रिलेशन तो जीएसटी से है ही बाहर। मैंने कहा बिल्कुल है, इसके ऊपर तो जीएसटी लगता ही नहीं है, लेकिन यहाँ मैं बात दूसरी का तरीके ही कर रहा हूं। अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को गिफ्ट दे रहा है, क्या दे रहा है? गिफ्ट, और ये गिफ्ट है विदाउट कंसिडरेशन। गिफ्ट होता ही कैसे है? क्या किसी को मैंने ऐसे बोला है सौ रुपए दे, सौ रुपए की चीज, मैंने कहा ये गिफ्ट ले जा, सौ रुपए भी ले लिए, तो गिफ्ट थोड़ी ना हुआ। गिफ्ट कैसे होते बेटा? विदाउट कंसिडरेशन। अगर एक एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को विदाउट कंसिडरेशन साल के दौरान गिफ्ट दिए हैं, क्या दिए हैं? पचास हजार रुपए तक, पचास हजार रुपए तक उसको हम यहां पे इस जीएसटी के तहत सप्लाई नहीं मानते, अप टू फिफ्टी थाउजेंड। इसके ऊपर जाएगा तो इसको सप्लाई मान लिया जाएगा, सप्लाई मान लिया जाएगा। क्लियर बेटा? ये केस भी किसका था? विदाउट कंसिडरेशन का। चौथा केस, अगर एक प्रिंसिपल ने अपने एजेंट को माल भेजा है या एजेंट ने अपने प्रिंसिपल को माल भेजा है, तो बंदे तो एक ही हैं, एक बंदा दूसरे के बिहाफ पे ही तो काम कर रहा है बस। इस केस में भी कंसिडरेशन नहीं होगा, और कंसिडरेशन नहीं होगा तो इसको भी क्या मान रखा है? डीम्ड सप्लाई। क्या आपको समझ में आया नहीं आया? बोलो बेटे। सर ये आपने वो केस समझाए किसके? स्केड्यूल वन के। याद करो स्केड्यूल तीन होते हैं साहब। स्केड्यूल नंबर वन डीम्ड सप्लाई, मतलब कंसिडरेशन नहीं है। Schedule number two either goods और services. Schedule number three neither goods nor services. Clear? ठीक। थोड़ी सी आगे जाएंगे तो हमें बता रखा होगा इसके अंदर बेटा आपको डिस्टिंक्ट पर्सन की डेफिनेशन भी दे रखी है, रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन भी दे रखी है, कंसीडरेशन की डेफिनेशन भी दे रखी है और बिजनेस की डेफिनेशन भी दे रखी है, और मैं कहता हूं गुड्स की डेफिनेशन भी दे रखी है और मनी की डेफिनेशन भी दे रखी है। डेफिनेशन तो हो सकता है और भी सारी हो, लेकिन जिसको मैंने यहां बताया उसको तुम्हें पढ़ के जाना है। मनी की डेफिनेशन तुम्हें याद करनी है, गुड्स की डेफिनेशन तुम्हें याद करनी है, बिजनेस की तुम छोड़ देना, कंसीडरेशन की डेफिनेशन तुम पढ़ के जाओगे। डिस्टिंक्ट में से डिस्टिंक्ट को हो सकता है हटा भी दो, रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन को तुम याद करके जाओगे। ये मैंने इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस बता दी इस चैप्टर की जो तुम करके जाओगे। यस और नो? सर थोड़ा सा हिंट हमें रिलेटेड पार्टी के बारे में दे सकते हो? मैंने कहा रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन थोड़ी सी लंबी है, मैं हिंट दे देता हूं, घर पे तुम्हें याद हो जाएगी। जैसे कि पार्टनर जितने भी होते हैं फर्म के, वो आपस में रिलेटेड पार्टी माने जाते हैं। यस और नो? एक पॉइंट। दूसरा कहता है, दूसरा पॉइंट बोलता है अगर एक कंपनी ने, एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को कंट्रोल कर रखा है, जिसको हम लॉ में होल्डिंग सब्सिडरी बोलते हैं, उसको जीएसटी में रिलेटेड पार्टी बोला जाता है। यस और नो? तीसरा कहता है अगर आपका एक दूसरे के ऊपर सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट जीएसटी के अंदर 25% से ऊपर आ जाता है, मिस्टर ए ने, मिस्टर ए ने बी कंपनी के भी 25% या इससे ज्यादा शेयर ले रखे हैं और सी कंपनी के भी 25% या इससे ज्यादा शेयर ले रखे हैं, तो मिस्टर ए, ये दोनों कंपनियां आपस से जानती ना हो, इनका मालिक तो कॉमन हो गया ना, ये भी आपस में क्या बन जाएंगी, रिलेटेड बन जाएंगी। एचयूएफ के जो मेंबर हैं वो आपस में रिलेटेड मान लिए जाते हैं। हस्बैंड वाइफ, सॉरी परिवार का भी यहाँ बता रखा है कि जो फैमिली मेंबर्स होते हैं वो भी आपस में क्या मान लिए जाते हैं, रिलेटेड मान लिए जाते हैं। कुछ ऐसा करके डेफिनेशन दे रखी है, एग्जैक्टली मुझे ध्यान नहीं है, तो आप इसको एक बार देख लेना। ये डेफिनेशन जो मैंने बताई है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जीएसटी गुड्स से स्टार्ट होता है, गुड्स की डेफिनेशन तो इंपॉर्टेंट है ना। गुड्स में आप क्या नहीं लेते, गुड्स में क्या नहीं लेते, इमूवेबल गुड्स नहीं लेते, goods must be movable, immovable goods goods नहीं होती, उनके ऊपर तो जीएसटी लगता ही नहीं साहब। जब घर बिकते हैं जीएसटी थोड़ी लगता है, स्टाम्प ड्यूटी लगती है। क्यों लगती है स्टाम्प ड्यूटी? वो गुड्स की डेफिनेशन से क्या है बाहर। सारे एक्शनेबल क्लेम गुड्स नहीं होते, सिर्फ तीन होते हैं, लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग, इनके ऊपर तो जीएसटी लगेगा, बाकी के ऊपर नहीं लगेगा। याद करो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट में सीए फाउंडेशन में डेफिनेशन होती थी साहब, उसमें बता रखा था other than actionable claim and money, तो ना तो मनी, ना इमूवेबल प्रॉपर्टी और ना एक्शनेबल क्लेम, ये सारी चीजें जो होती हैं गुड्स की डेफिनेशन में नहीं आते। ऐसे तुम मनी की डेफिनेशन भी पढ़ोगे तो उसमें लास्ट में तुम निकाल देना other than numismatic value, other than numismatic value. Numismatic value होता है जो पैसा तो था लेकिन अब चलना बंद हो चुका है। तुम्हारे घर पे एक पैसा, पांच पैसा, दस पैसे पड़े हुए होंगे, मनी है, हाँ है, लेकिन देखने योग्य है। प्रधानमंत्री मोदी ने डिमोनेटाइजेशन किया था तो पुराने पांच सौ हजार के नोट बंद कर दिए थे साहब। हो सकता है किसी के घर में आज भी रखे हो, मनी तो है लेकिन सिर्फ दिखावे मात्र की रह गई है। ऐसी चीजों को मनी की डेफिनेशन से क्या कर देना है बेटा, बाहर निकाल देना है। यस और नो? ये कुछ बातें यहाँ पे बताई गई थी। इसके अलावा जो कॉन्सेप्ट कराया गया है वो क्या है, बेटा सप्लाई मेजरली दो प्रकार की हो सकती है, एक सप्लाई का नाम है कंपोजिट सप्लाई और दूसरी सप्लाई का नाम है मिक्स सप्लाई। कंपोजिट सप्लाई और दूसरी सप्लाई का बेटा नाम है मिक्स सप्लाई। यहां भी दो या दो से ज्यादा सर्विस हैं, यहां भी बेटा दो या दो से ज्यादा सर्विस हैं, दोनों जगह दो या दो से ज्यादा सर्विस हैं। सर पहले तो ये बताइए इस कॉन्सेप्ट को आप पढ़ा क्यों रहे हो? कंपोजिट सप्लाई यहां भी दो, जब जब दो या दो से ज्यादा सर्विस का बंडल आपको दिया जाता है तो जो वैल्यू आएगी वो अलग अलग चीजों की आई ना। जीएसटी के अंदर हर चीज के अलग अलग रेट है, अलग अलग रेट है, तो कौन सी रेट से कंबाइन वैल्यू पे टैक्स लगाया जाए, इसलिए ये कॉन्सेप्ट आ गया साहब। इसलिए क्या आ गया? कॉन्सेप्ट आ गया। घड़ी हमारे हाथ में हमने पहन रखी है, इसके अंदर दो चीजें हैं, एक जो टाइम दिखा रही है वो और एक घड़ी का पट्टा। पट्टे को इंग्लिश में क्या बोलते हैं यार? बैंड, स्ट्रिप, स्ट्रेप। ठीक है भाई। अगर मैं खाली स्ट्रेप बनाने की फैक्ट्री लगाता हूं तो उसके ऊपर मान लो टेन परसेंट जीएसटी, और मैं खाली वॉच बनाने की फैक्ट्री लगाता हूं तो उसके ऊपर अठारह परसेंट की जीएसटी है। लेकिन जब घड़ी बेच रहे हैं तो दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन नहीं बेच रहे हैं, पट्टा भी साथ में जा रहा है और घड़ी भी साथ में जा रही है, और दोनों की वैल्यू इक्वल दो हजार रुपये है। कितनी है? दो हजार रुपये। दो हजार रुपये का बिल कटा है तो बेटा रेट, समस्या क्या आएगी? रेट टेन परसेंट लगाऊं या एटीन परसेंट लगाऊं? सवाल कहता है, रूल कहता है कंपोजिट सप्लाई को अगर दूसरी लैंग्वेज में लिखूं तो इसको नेचुरल बंडल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? और मिक्स सप्लाई को अगर दूसरी लैंग्वेज में लिखूं तो इसको आर्टिफिशियल बंडल बोलते हैं। मैंने कहा ये बात भी ठीक लिखी तूने। ये नेचुरल बंडल का मतलब है दो या दो से ज्यादा चीजों को अगर इकट्ठा कर रखा है, जरूरत के लिए इकट्ठा कर रखा है, तो वो कंपोजिट सप्लाई कहलाती है। मैंने कहा ये बात भी ठीक है। पट्टा, स्ट्रैप और घड़ी दोनों जो इकट्ठी कर रखी है वो जरूरत की चीजें हैं साहब, इनके अलग अलग के बिना काम चलेगा नहीं। लेकिन इनमें से आपको यह पहचानना पड़ेगा प्रिंसिपल कौन सा है। अकेला पट्टा साहब टाइम नहीं दिखा सकता, लेकिन पट्टा ना हो तो घड़ी को जेब में से निकाल भी टाइम देखा जा सकता। तो प्रिंसिपल कंपोनेंट कौन सा है? तो रूल कहता है कंपोजिट सप्लाई का अगर केस हो तो पूरी वैल्यू पे वो रेट लगेगा जो प्रिंसिपल का रेट होगा। प्रिंसिपल आपका मुझे बताइए घड़ी है या स्ट्रैप है? और घड़ी है तो घड़ी का रेट कितना है? 18। तो यहां कितना हो जाएगा? 18। यस और नो। सर ऐसे फिर आर्टिफिशियल में कैसे होगा? आर्टिफिशियल किसी मॉल में आप गए हैं, मॉल में घुसते आपने देखा होगा पैकिंग बना देते हैं, उसके अंदर दो चॉकलेट डाल रखी है, एक बिस्किट डाल रखा है, एक नहाने का साबुन डाल रखा है, एक शेविंग क्रीम डाल रखी है, चारों चीजों का आपस में कोई लिंक नहीं है, जबरदस्ती से बंडल बना रखा है और वैल्यू बता रखी है 500। कितनी बेटा? 500। अब सवाल है इसके ऊपर जीएसटी किस रेट से लगेगा?
इस आर्टिफिशियल बंडल जो जानबूझ के क्रिएट कर रखा है उसके अंदर चार आइटम डाल रखी है और चारों आइटम के ऊपर एक पे पाँच रेट है, एक पे बारह रेट है, एक अठारह रेट है, अट्ठाईस रेट है। तो इनमें से आपको देखना पड़ेगा हाईएस्ट। तो कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, अगर आर्टिफिशियल बंडल है जिसको मिक्स सप्लाई बोलते हैं, उस पूरे बंडल के ऊपर रेट लगता है हाईएस्ट। कंपोजिट सप्लाई है, नेचुरल बंडल है, तो उसके ऊपर रेट लगता है जो प्रिंसिपल का रेट होता है। यस और नो? मैं आपसे पूछता हूं, अब ज्वेलरी जब भी हम किसी सुनार की दुकान से लेके आते हैं, ज्वेलरी का एक स्पेशल केस होता है ताकि ज्वेलरी टेढ़ी मेढ़ी ना हो, नाजुक होती टूट जाती है। तो ज्वेलरी भी साथ आती तो केस भी उसका जो डिब्बा साथ में आता है। वैल्यू दोनों की इकट्ठी दे रखी है। प्रिंसिपल एस्पेक्ट कौन सा है? ज्वेलरी। तो पूरे रेट किसका लगेगा? ज्वेलरी का। प्रिंसिपल आपको पता लग गया। मुझे ये बता दो, ये जबरदस्ती मिक्स कर रखे थे, नेचुरल बंडल है? नेचुरल बंडल है। मोबाइल के साथ चार्जर नेचुरल बंडल है, नहीं तो परेशान हो जाओगे, कहां घूमोगे। बात यहां तक है। फ्रिज के साथ बोतल, फ्रिज के साथ बोतल, ये कोई सीन बना ही नहीं है साहब, ये कोई सीन नहीं बना। तो ये क्या है? आर्टिफिशियल बंडल। अब ध्यान दें, फ्रिज के ऊपर रेट अठारह परसेंट और बोतल के ऊपर रेट है चौबीस परसेंट। अगर ये बोतल साथ में घुसा दी और आर्टिफिशियल बंडल है तो पूरे के ऊपर कितना लग जाएगा? ट्वेंटी फोर परसेंट लग जाएगा, अगर सही तरीके से जीएसटी का लॉ अप्लाई किया जाए तो। फटाफट बताओ कि आपको कंपोजिट और मिक्स का केस समझ में आ गया? होटल का मेन काम खाना खिलाना या रहने की व्यवस्था देना। होटल का मेन काम खाना खिलाना या अकोमोडेशन देना। बेटा होटल और रेस्टोरेंट नाम से ही अलग है। रेस्टोरेंट का मेन काम आपका पेट भरना होता है, खाना खिलाना होता है। होटल का मेन काम आपको अकोमोडेशन प्रोवाइड करना होता है। लेकिन ऐसा कोई होटल चलता नहीं जो खाना साथ में ना दे, रेयरली ही चलता है। तो मजबूरी में इनको वहां पे लंच डिनर ब्रेकफास्ट की फैसिलिटी देनी पड़ती है, तो ये रेस्टोरेंट सर्विस भी साथ में दे देते हैं। रेस्टोरेंट के ऊपर टैक्स मान लो अठारह परसेंट और एकोमोडेशन के रेट ऊपर रेट है बारह परसेंट। लेकिन जब किसी बंदे से बिल लेते हैं तो रहने का खाने का पूरा इकट्ठा ही तो बिल लेते हैं। बिल बनाया किसी कोई बंदा रुका था, इनके पास खाना भी यहीं खाया पांच हजार रुपए का, सवाल पैदा हो गया साहब अठारह परसेंट टैक्स लगाऊं या बारह परसेंट टैक्स लगाऊं। सबसे पहले पेपर में आइडेंटिफाई करना है नेचुरल बंडल है आर्टिफिशियल है। नेचुरल है। जंगल बियाबान में हमने होटल दिखा, बहुत सौ दो सौ किलोमीटर गाड़ी चला ली थी। मैंने कहा शुक्र है होटल तो मिला, हमने गाड़ी रोक ली। अब वहां जाके रुके, चैन की सांस ली है। मैंने कहा भाई साहब चाय का कप मंगवा दीजिए। कहता है यहाँ खाने का कुछ नहीं है। मैंने कहा तेरी ऐसी है फिर ये कैसे चलेगा भाई, जब यहाँ कुछ खाने का ही नहीं है। इसका मतलब होटल के अंदर ये दोनों काम मजबूरी में इकट्ठे कर रखे हैं। दो या दो से ज्यादा सर्विस जब नेसेसिटी के साथ इकट्ठे कर दिए जाते हैं उसको नेचुरल बंडल बोला जाता है। तो रेट कौन सा लगेगा? प्रिंसिपल। प्रिंसिपल काम रुकवाना या खाना खिलाना? रुकवाना। रुकवाने के ऊपर रेट कितना है? बारह। तो पूरे भी कितना लग जाएगा? बारह। मेरे हिसाब से समझ में आ चुका होगा। Yes sir no? Clear? Concept clear है साहब। कंपोजिट सप्लाई आपको पता लग चुका है, मिक्स सप्लाई आपको बता चुका है। Schedule one deemed supply, schedule two कहता है ईदर गुड्स और सर्विस। बुक के अंदर लगभग प्रैक्टिस करने के लिए दस से पंद्रह केस दे रखे हैं, तुम्हें पढ़ के ये बताना है वो गुड्स है या सर्विस है। अंधा आदमी देख के बता देगा, कोई मुश्किल नहीं है।
अगर किसी की रिक्वायरमेंट पे कोई चीज तुम कस्टमाइज्ड कर रहे हो तो वो सर्विस है, और बनाई बनाई चीज यूं की यूं बेच रहे हो तो वो गुड्स है। और तीसरी जो चीज है वो लिस्ट थी, नेगेटिव लिस्ट, जिसमें बता रखा है ना तो वो, और बेटा भूल के भी जीएसटी को नेगेटिव लिस्ट के ऊपर एप्लीकेबल मत कर देना, क्योंकि नेगेटिव लिस्ट का मतलब जीएसटी का साया भी उसके ऊपर नहीं पड़ सकता। तो वो लिस्ट पढ़ना हमारे लिए जरूरी है कि ऐसी कौन सी नेगेटिव लिस्ट है जिसके ऊपर जीएसटी का साया नहीं है। जरा देखिए साहब, आ, इसको मिनिमाइज कर देते हैं यहां से और एक बार बुक को देख लेते हैं। कौन सा चैप्टर बेटा वो? मीनिंग
Thirty seven.
Thirty
Sir two forty four है।
टू फोर्टी फोर, एंटर। लो साहब, ये दे रखा है साहब स्केड्यूल वन, ये एक्टिविटी जो बिना कंसीडरेशन भी हो तो भी जिनको मान लिया जाएगा सप्लाई, क्या तुम्हें दिख गई? अरे वही तो है परमानेंट ट्रांसफर, दूसरा डिस्टिंक्ट पर्सन रिलेटेड पर्सन, तीसरा प्रिंसिपल से एजेंट, एजेंट से प्रिंसिपल, और चौथा इंपोर्ट ऑफ सर्विस। बता तो रखा है यार। दूसरा केस स्केड्यूल थ्री पहले आ गया, कहता है ना तो वो गुड्स हैं ना वो सर्विस है। फटाफट इनके ऊपर भी प्रकाश डालने का प्रयास करेंगे। कहता है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिश्ता कवर है जीएसटी में। सर ना कवर होता तो क्या उखाड़ लेते? सारे एम्प्लॉय अपने मालिक को सर्विस दे रहे हैं, सारे एम्प्लॉय एम्प्लॉय ना रह के सर्विस प्रोवाइडर बन जाते और अपने मालिक का जीएसटी काट के गवर्नमेंट को जमा करा देते। इसलिए इसको बाहर निकाल दिया। किससे? एम्प्लॉयर एम्प्लॉय की, सॉरी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय की डेफिनेशन को जीएसटी के दायरे से बाहर कर दिया। पहला पॉइंट क्लियर है। दूसरा, कोर्ट कचहरी में लो दिलवाते हैं साहब, देखा जाए तो वो भी सर्विस दे रही है। न्याय मांगने के लिए आदमी जब जाता है जब परेशान हो चुका होता है, परेशानी में नाइन ने कोर्ट के पास गया, कोर्ट कहती जीएसटी लगाऊंगी, अरे गलत क्यों कर रहे हो मेरे साथ, तो ये भी क्या है, माफ। तीसरा, एमएलए एमपीज हम चुन के भेजते हैं हमारी समस्याओं का निपटारा करने के लिए। कल को एमएलए एमपी आते हैं, कहते हैं हम भी आपको क्या दे रहे हैं, सर्विस जीएसटी लेंगे, भागो यहाँ से, हटा देंगे, एक मिनट में वोट छीन लेंगे तुम्हारी भी। तो इनको भी क्या लिख रखा है, नेगेटिव लिस्ट में। चौथा पॉइंट, जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होल्ड करता है, डीसी है, एसपी है, ये लोग भी बड़े बड़े बंदे होते हैं, इन जो हमें सर्विस देते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को संभालते हैं देश के अंदर, अजीत डोभाल जैसे है, तो इन लोगों को भी क्या कर रखा है, साइड। और क्या बता रखा है बेटा, फोर्थ सर्विस का नाम है funeral burial crematorium and mortuary. बंदा गुजर चुका है, इस धरती से जा चुका, गवर्नमेंट कहती जा जीएसटी माफ किया, अब भी, भी जीएसटी उसकी बात हो रही जो मरा पड़ा है, जो मर चुका है उसके लिए एम्बुलेंस मंगवाएगी साहब, एम्बुलेंस हमें यहां से वाले के जा रही, तो एम्बुलेंस वाला कौन हो गया, सर्विस प्रोवाइडर। जो मर के गया है वो कौन हो गया, सर्विस रिसीवर। अब वो बिल बना रहा है, कहते हैं इसके लीगल है एम्बुलेंस की सर्विस के ऊपर जीएसटी हमारा चलेगा तो क्या करेंगे, एम्बुलेंस वाले को साथ ही जला देंगे, कहानी खत्म। इसलिए लोग यहाँ पे बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, लोग मर रहे हैं, जल रहे हैं, दब रहे हैं, और गवर्नमेंट को जीएसटी के पड़ी है तो बेहतर होगा इसको कहां लिख दिया जाए, कहां लिख दिया जाए, जीएसटी में। लैंड एंड बिल्डिंग तो सब गुड्स की डेफिनेशन में नहीं आती, तो बात ही कैसे कर सकते हैं हम जीएसटी की, इसको भी यहां से साइड कर दिया। एक्सटर्नल क्लेम भी नहीं आते, लेकिन लॉटरी बैटिंग गैम्बलिंग आते, मैंने बताया था, मैंने बताया था, ठीक है। अब सातवें पॉइंट में तो हादी होगी भाई साहब, सातवां पॉइंट तो इनकी देखो आदत दिखाता है, कहता जो सर्विस दी है किसी नॉन टैक्सेबल टेरिटरी का मतलब है बाहर से बाहर, ने दी है भारत से बाहर, भारत के बाहर किसी बंदे ने और भारत के बाहर किसी बंदे को दी है, जा माफ किया। मैं कहता हूं उखाड़ क्या लोगे, ये सीधा वो केस करा, कोई फ्रांस के बंदे को जरूरत पड़ी, उसने अमेरिका फोन किया, उसने सर्विस ली है, भारत सरकार कहती है माफ कर रही हूं। अरे भाई मैं सड़क पे चलते बच्चे को कह रहा हूं जा फीस माफ, वो क्या बोलेगा पढ़ा तेरे से, मैंने कहा पढ़ा तो नहीं कि फिर भी माफ, ईंट उठा के सर खोल जाएगा। तो ये सातवां पॉइंट निर्दयी पॉइंट है, खाम खा दे रखा है। तो आठवां पॉइंट की बात हम कर लेते हैं, supply of warehouse goods to any person before clearance of home consumption. थोड़ा सा तुम्हें कम समझ में आएगा, ट्रीटमेंट कस्टम का दे रखा है साहब, किसका? अब बताऊं थोड़ा सा कस्टम, बच्चे के चुप बैठे कहते बता ही दो, हम तो बोलते नहीं कभी ऐसी चीजों के बारे में। बेटे कस्टम के लिए ये इंडिया है, ये क्या है? इंडिया। ये एमसीपी है, मुंबई कस्टम पोर्ट। आपको पता है इसको एयरपोर्ट नहीं बोलते, पोर्ट बोलते हैं। और कस्टम की बात करेंगे तो सुखपुरा चौक से किला रोड में सामान आया है, देश से विदेश में सामान आया है, ठीक है साहब। ये सामान आया साहब बाहर से, ये बाहर से आया, मान लो अमेरिका से आया। कैसे आएगा बेटा? डुबकी मार मार के जहाजों में आएगा, जहाजों में आएगा। ये जहाज है बेटे, ये जहाज, इनमें माल लदा हुआ है, माल लदा हुआ है। ये माल यहाँ सबसे पहले पोर्ट पे उतरता है। कहाँ उतरता है बेटा? पोर्ट पे। पोर्ट पे जिस बंदे ने माल मंगवाया होता है उस बंदे का एक नाम होता है बेटा इंपोर्टर। क्या नाम होता है? इंपोर्टर। जिस बंदे ने माल भेजा होता है उसका एक टेक्निकली नाम होता है एक्सपोर्टर। क्या नाम होता है बेटा? एक्सपोर्टर। ये माल आगे पोर्ट पे उतर जाता है साहब, पोर्ट पे उतर जाता है। एक जहाज खाली होते ही लाइन में पीछे दूसरा आ जाता है, फिर तीसरा आ जाता है। तो पोर्ट पे एक लिमिटेड स्पेस होता है, पोर्ट पे एक लिमिटेड स्पेस होता है। अगर टाइम से यह माल नहीं उठवाएगा तो यह माल बहुत ज्यादा हो जाएगा, और माल ज्यादा हो जाएगा फिर माल कहां से उतरेगा? इसका मतलब वहां पे एक टर्म यूज होती है क्या, इस माल को या तो डायरेक्टली ये बंदा ले जाएगा जिसने मंगवाया है, ये कहता है मैंने मंगवा तो लिया लेकिन घर में अभी रखने की जगह तो नहीं है, तो मंगवाया क्यों था चाचा, यहां तो स्टोर हो गया ना, या तो जगह ले ली इसने। तो बेटा कस्टम के कुछ वेयर हाउस हैं, क्या है? वेयर हाउस, उसके अंदर चार्ज लगता है, वो माल वहां भेज दिया जाता है। अब ध्यान से सुनिएगा, हालांकि तुम्हारा कस्टम है नहीं, क्या ध्यान से सुनवा रहा हूं, लेकिन फिर भी याद कर लो। जब माल पोर्ट पे होता है तो इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगी है, जब माल वेयर हाउस में तो भी ड्यूटी नहीं लगी है, कस्टम टैक्स नहीं लगा है। जब जब माल पोर्ट से घर आएगा, जब जब माल वेयर हाउस से घर आएगा तभी टैक्स लग सकता है, उससे पहले टैक्स नहीं लग सकता। चाहिए माल कितने दिन यहां पड़ा रहे, इसको बोलते हैं घर पे आने को कस्टम में टेक्निकली होम कंजप्शन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? तो जब तक माल होम कंजप्शन से पहले है तो आप उस पर कैसे टैक्सेस लगा सकते हैं, क्योंकि वो तो रिमूव ही नहीं हुआ है और कस्टम पे टैक्स रिमूव होने पे लगता है। मेरी बात समझ में आई नहीं आई? लेकिन ये 25 मार्क्स का आपको सीए फाइनल में तो आएगा, लेकिन इंटर में कस्टम की जगह नहीं है। तो तुम्हें समझ में आया तो वेल एंड गुड, और भाई ना आया तो अपनी एसटीसी कराओ। एनीवेज तीस इकतीस स्लाइड हो गई हैं, तो इस तरीके से हम लास्ट में विदा लेते हैं। कौन से चैप्टर से? मीनिंग ऑफ सप्लाई, हमारा लास्ट चैप्टर आज का, जिसके अंदर हम कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, जिसका नाम क्या है? ए वे बिल।
ई वे बिल और समझ लेते हैं भाई। <clears throat> एक घंटा सोलह मिनट हो चुकी है, एक घंटा सोलह मिनट, तो समझ लो दस एक मिनट और लगाऊंगा। ई वे बिल के बारे में बता देता हूँ। पांच चैप्टर तुम घर से अच्छे से रिवाइज कर लेना, हो सकता है मैं कल की छुट्टी कर दूं। कहते ये तो हमें पता ही था, जानते तो हम भी आपको। हाँ
जीएसटी करा दो ताकि सर वो आपको टेस्ट रोक देते हैं, ब्लॉक रोक देता है।
अच्छा, बच्चे कहते हैं काम बहुत है, ऐसे फ्री मत हो जाओ, इतनी चीजें निकाल के दे देंगे कि पेपर दो नवंबर को तो एक नवंबर को शाम को यहाँ बैच चल रहा होगा। बहुत बढ़िया। ई वे बिल ध्यान से सुनिए बेटा बात प्लीज। अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हैं, आप क्या हैं, इसका मतलब पहली लाइन से बसड़ क्लियर होगी, अनरजिस्टर्ड ई वे बिल जारी नहीं करता। अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हैं और आप माल यहां से वहां भेज रहे हैं, गुड्स हेयर टू देयर, इस प्लेस से उस प्लेस तक, और माल की जो वैल्यू है इसको बोला जाता है टेक्निकल कंसाइनमेंट वैल्यू। क्या बोला जाता है? Consignment value. अगर इस माल की जो वैल्यू है वो फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है, एग्जैक्ट फिफ्टी पे नहीं है, फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है, तो आपको ई वे बिल के बिना आप इस माल का मूवमेंट स्टार्ट नहीं कर सकते। मूवमेंट समझते हैं, माल को सरका नहीं सकते साहब जब तक इसकी डिटेल गवर्नमेंट के पास ना चली जाएगी। मैंने कहा ओके, जो बंदा माल भेज रहा है मेरे हिसाब से उसको कंसाइनर बोल दूं, जिसके पास माल जा रहा है उसको मेरे हिसाब से कंसाइनी बोल दूं, और जो माल लेके जा रहा है मेरे हिसाब से उसको ट्रांसपोर्टर बोल देना चाहिए। कई बार हम ट्रांसपोर्टर के थ्रू माल भेजते हैं, कई बार हम ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू माल बिकवा देते हैं, कई बार हम कुरियर एजेंसी का सहारा लेते हैं। तीनों थर्ड पार्टी कहलाएंगे, यस और नो। माल भेजना मैंने, लेना इसने, बिकवाना इनकी तरफ से या भिजवाना इनकी तरफ से, यस और नो। हमारा कॉन्सेप्ट बोलता है ये भी ई वे बिल जारी कर सकता है, कायदे से तो इसी को करना चाहिए। ये ना करे तो इसकी परमिशन से ये भी ई वे बिल जारी कर सकता है, और ये ना करे तो इनकी परमिशन से ये भी ई वे बिल क्या कर सकते हैं, जारी कर सकते हैं। ई वे बिल में कुछ नहीं, माल की डिटेल ही तो बतानी होती है। सर ये जारी करने के लिए कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड काम होता है क्या? मैंने कहा जी बिल्कुल नहीं, आजकल तो ये मोबाइल से जारी हो जाते हैं। इसका बड़ा ईजीएस्ट मेथड होता है, और ये आपके मोबाइल से, जरूरी नहीं वो इंटरनेट वाला मोबाइल हो, सिंपल मोबाइल से भी आपका ई वे बिल जारी हो सकता है। समझ में आया नहीं आया? ठीक है सर। सर ई वे बिल के लिए हमें कौन सी साइट पे जाना पड़ता है? GST e way bill GST, e way bill GST dot G O V dot in, ये एक साइट है। इस पे अगर आप जाएंगे तो E W B zero one एक फॉर्म होता है, उसके दो पार्ट होते हैं, part A part B, part A और पार्ट बी। ऐसे होता है बेटा, इस पार्ट ए के अंदर डिटेल दी जाती है जिसने सामान भेजा है, और जो सामान है उस सामान की डिटेल, और पार्ट बी के अंदर जाती है कन्वेंस की डिटेल। किसकी बेटा? कन्वेंस की। ये थोड़ा सा ज्यादा डिटेल होता है, कम होता है। तो दोनों जब तक कंप्लीट ना हो जाएंगे तब तक आपका ई वे बिल जनरेट नहीं होता। सर खाली पार्ट ए भरा है, खाली पार्ट ए भरा है, तो पार्ट ए भरते बेटा यूनिक नंबर जनरेट हो जाता है। कौन सा नंबर याद रखेंगे बेटा? यूनिक नंबर जनरेट हो जाता है। उस यूनिक नंबर बेटा वो पंद्रह दिन तक वैलिड रहता है। इस पंद्रह दिन के अंदर अंदर, अरे वैसे तो तुरंत ही कर देते हैं, लेकिन फिर भी बाई चांस आपका बीच में देरी हो जाए तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको उसका पार्ट बी जनरेट करके पार्ट बी पूरा कर देना है। जैसे ही पार्ट बी आप पूरा कर देंगे तो आपका ई वे बिल जनरेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? ई वे बिल जनरेट हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ये सारे काम माल के मूवमेंट से पहले करने हैं, नहीं कि बाद में करने हैं। पहले करने हैं, नहीं कि बाद में करने हैं। अगर आपने काम पहले नहीं किए तो जब आपका माल जाएगा तो रास्ते में जीएसटी इंस्पेक्टर आपकी गाड़ी को रुकवा के आपका RFID, radio frequency identification card, एक चिपकाने लेते हैं हम गाड़ी के ऊपर, उससे आपका व्हीकल को ट्रैप किया जा सकता है और आपसे वो चीज़ पूछी जा सकती है, डॉक्यूमेंट्स मांगी जा सकते हैं। अगर कल को वो नहीं हुए तो आपकी व्हीकल को डिटेन भी किया जा सकता है और बहुत सारी और चीज़ें भी हो सकती हैं जो हम सेक्शन में पढ़ेंगे आगे बाद में क्या क्या कर सकते हैं। तो ये एक सिस्टम बना रखा है। वैसे क्यों बना रखा है? गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा रूल रेगुलेशंस के तहत देखना चाहती है कि माल पचास हज़ार से ऊपर का अगर जा रहा है तो मोटी ट्रांजेक्शन होगी, कौन भेज रहा है, किसके पास चल रहा है, किस व्हीकल से जा रहा है, कौन से कौन से मोमेंट से माल जा रहा है। तो गवर्नमेंट इस पूरे को क्या करना चाहती है? ट्रैप करना चाहती है, रिकॉर्ड करना चाहती है, इसलिए ई वे बिल का कॉन्सेप्ट आया था। आने वाले टाइम में फ्यूचर की बता देता हूं, ये लिमिट और भी कम हो जाएगी। ई इनवॉइसिंग भी तो ऐसे आया था, पहले पाँच सौ करोड़ का मामला था, फिर ढाई सौ करोड़ का मामला हुआ, फिर सौ करोड़ का मामला हुआ, फिर लास्ट में प्रैक्टिकली तो साठ करोड़ के ऊपर भी क्या हो जाता है, ई इनवॉइसिंग हो जाता है। एनीवेज हम उसकी बात नहीं करेंगे, आगे चलते हैं। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहां ई वे बिल, ई वे बिल आपको मैंडेटरी जारी करना होता है। मैंने वर्ड लिखा बेटा मैंडेटरी, और मैंडेटरी का मतलब होता है इर्रेस्पेक्टिव ऑफ फिफ्टी थाउजेंड। आपको पचास हजार रुपये भी नहीं देखने, आपको भी ई वे बिल जारी करना ही करना होता है। ऐसे कौन से केसेस होते हैं तो आप बताएंगे। अगर माल प्रिंसिपल टू जॉब वर्कर के पास जा रहा है, जिस बंदे ने रॉ मटेरियल दे दिया और काम कोई और करेगा, काम कोई और करेगा, और ये दोनों अदर स्टेट के हैं, ये अलग स्टेट में और ये अलग स्टेट में है। मैं यहां से कपड़ा उठाता हूं, हरियाणा में रहता हूं, यूपी कपड़ा भेजता हूं, यूपी से मेरे बैग बन के आते हैं साहब। यूपी जो मेरे लिए बैग बना रहा है वो मेरा कहलाएगा जॉब वर्कर, और जिसने माल भेजा था वो कहलाएगा प्रिंसिपल। यूपी एंड हरियाणा दोनों अदर स्टेट हैं। अदर, अदर स्टेट के अंदर जब जब भी प्रिंसिपल जॉब वर्कर के पास माल भेजेगा या आएगा तो हमेशा हमेशा ई वे बिल जारी होगा, ई वे बिल जारी होगा irrespective of the transaction amount पचास हजार। ये नहीं देखना। अब तुम्हारा सवाल बनेगा सर ऐसा ये बताओ अगर ये सेम स्टेट का होता तो क्या होता? अगर ये दोनों principal and job worker same state में होते तो क्या तब भी ई वे बिल जारी करना है? मच्छर काट गया यार। तो हम लिखेंगे पचास हजार रुपये का अमाउंट वाला कॉन्सेप्ट लागू है, तो फिर फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट चेक करी जाती। क्या आपको ये बात समझ में आ गई? मैंडेटरी किसके लिए है? दूसरा मैंडेटरी है बेटा हैंडीक्राफ्ट गुड्स के लिए। किसके लिए बेटा? हैंडीक्राफ्ट गुड्स के लिए। याद करो जीएसटी में मैंने इसके बारे में कुछ बताया था। अगर वैसे गुड्स एक <clears throat> पांच मिनट पढ़ाऊंगा वैसे। वैसे गुड्स अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाती हैं तो बेटा <clears throat> तो पहले इंटरस्टेट पे ही आपको रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, लेकिन याद करो हैंडीक्राफ्ट अगर गुड्स जाएंगी तो दस लाख बीस लाख की लिमिट एप्लीकेबल थी। वो दस लाख बीस लाख लिमिट को काउंट तो करेगी गवर्नमेंट, इसलिए बोल रखा है जब जब हैंडीक्राफ्ट गुड्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाएंगी हर बार ई वे बिल बनेगा irrespective of the fifty thousand. Clear? Clear भाई? ठीक है सर। सर आपने बेसिक बेसिक जानकारी दे के हमें इतना बता दिया कि ई वे बिल क्या होता है। सर ये ई वे बिल कितने दिन के लिए वैलिड होता है और ये कैसे चलता है? बेटा ये किलोमीटर्स के अकॉर्डिंग होता है और ये व्हीकल के डायमेंशन के अकॉर्डिंग होता है। या तो आपका व्हीकल नॉर्मल व्हीकल है या आपका व्हीकल ओवर डायमेंशनल व्हीकल है। जितना बड़ा व्हीकल होगा स्पीड उतनी कम होगी साहब, यस और नो? सर ये ओवर डायमेंशनल व्हीकल हमें कैसे पता लगेगा? बेटा एक ओवर डायमेंशनल व्हीकल एक्ट है, उसके अंदर डेफिनेशन दे रखी है कौन सा व्हीकल ओवर डायमेंशनल कहा जाता है। वो एक्ट पढ़ने की तुम्हें जरूरत नहीं है, तुम्हें क्वेश्चन में साफ बता देगा ये नॉर्मल कार्गो है या ओवर डायमेंशनल कार्गो है, यस और नो? ठीक है सर। उसमें किलोमीटर के अकॉर्डिंग बता रखा है कि एक बार ई वे बिल इतने किलोमीटर तक इतने दिन तक वैलिड रहता है। सर एक बात बताओ, किसी कारणवश रास्ते में गाड़ी खराब होगी, पंचर हो गया और वो टाइम पूरा हो गया और उस टाइम के अंदर अंदर माल पहुंचा नहीं पाए, तो अब क्या होगा? बेटा आप ई वे बिल को एक्सटेंड भी कर सकते हो, ई वे बिल को एक्सटेंड भी कर सकते हो। लोगों की लैंग्वेज कहती है एक्सपायरी के कम से कम आठ घंटे पहले, और बाई चांस अगर ऐसा ना हो तो जब एक्सपायर हो गया तो उसके विद इन एट आवर आपको क्या कर लेना है, एक्सटेंशन ले लेना है। क्या ले लेना है बेटा? एक्सटेंशन ले लेना है। इन चीजों को थोड़ा समय में अगर मैच कराना चाहूं तो कहीं दे रखी होंगी। क्या कौन सा टॉपिक था ये, देखना कौन सा है बेटा ये टू, बेटा एक टाइम बता दो, कभी साढ़े बारह ना हो गए मेरे बच्चे ना बैठे हो, टू बारह तीन हुए साहब। ये सिक्सटी एट एक्ट का सेक्शन है, एक्ट का इसने तो ये बताया है जो पर्सन इंचार्ज होता है कन्वेंस का, पर्सन इंचार्ज किसको बोलते हैं, पर्सन इंचार्ज किसको बोलते हैं? बस वगैरह है तो इसमें कंडक्टर ड्राइवर पर्सन इंचार्ज होता है, एरोप्लेन के अंदर जो मास्टर ऑफ सॉरी जो पायलट वगैरह होते हैं, जो स्टाफ होता है वो पर्सन इंचार्ज होता है, जो वेसल होता है, जो पानी के जहाज होते हैं उसमें master of vessel person incharge होता है। गाड़ी मैं चला रहा हूं तो मैं कौन हूं, पर्सन इंचार्ज हूं। उससे अगर कुछ वैल्यू से एक्सीडिंग होगा, वैल्यू कितनी बता रखी नीचे रूल में बता रखी पचास हजार, अगर उससे ज्यादा होगा तो आपको वो डिवाइस मतलब R F I D radio frequency identification device और डॉक्यूमेंट साथ में रखने पड़ेंगे, रास्ते में चेकिंग की जा सकती है। ये तो किसने बोला, एक्ट ने बोला। अब रूल कौन सा है, वन थर्टी एट। पहला रूल वन थर्टी एट क्या बोलता है, when is e way bill is required, कब ई वे बिल चाहिए। मैंने कहा जब मैं सप्लाई करूंगा जब चाहिए, मैं चाहे सप्लाई ना ही करूं, प्रिंसिपल जो वर्क जो वर्कर के पास जब मिल रहा है सप्लाई थोड़ी कर रहा था तो भी ई वे बिल चाहिए। मैंने कहा ठीक। तीसरा कहता है अब की बार मैंने माल भेजा नहीं, माल आया है, माल किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन ने अगर पचास हजार से ज्यादा का माल रजिस्टर्ड को भेजा है याद करो reverse charge mechanism. Reverse charge mechanism में जो सर्विस प्रोवाइडर की आइडेंटिटी छोटी होती थी तो सर्विस रिसीवर खुद इनवॉइस जनरेट करके टैक्स जमा कराता था। अब यहाँ माल भेजने वाला इतू सा बंदा है और माल लेने वाला बहुत बड़ा बंदा है, तो अब की बार, अब की बार ई वे बिल वो नहीं, उसको तो पता ही नहीं है, मैं ही ई वे बिल जनरेट करूंगा। इन तीन केसेस में ई वे बिल जनरेट किया जाता है। आपको बात समझ में आई या नहीं आई? आपको पता दो फॉर्म होते हैं बेटे इसके, पार्ट ए पार्ट बी, मैंने बता रखा है। अरे बोलो यार, बता रखा नहीं बता रखा, गला बिल्कुल खराब हो गया। प्रोवाइडर फर्दर डेट क्या बोलता है, आपकी परमिशन से ट्रांसपोर्टर भी जनरेट कर सकता है, आपकी परमिशन से ई कॉमर्स ऑपरेटर भी जनरेट कर सकते हैं, आपकी परमिशन से परमिशन से कुरियर एजेंसी वाले भी जनरेट कर सकते हैं, कोई भी जनरेट कर सकता है, यस और नो। लेकिन जब तक पार्ट बी फिल नहीं होगा, ई वे बिल नंबर जनरेट नहीं होगा। सिर्फ पार्ट ए से एक नंबर जनरेट होता है, उसका नाम यूनिक नंबर होता है। हर बात पढ़ा रखी है, घर से जाके तुम्हें मैच करनी है बस। बात समझ में आई? Yes sir. आगे बता रखा है स्पेशल सिचुएशंस, बेटा वहां देखो क्या लिख रखा है, if the value of consignment is less than 50,000 और e way bill need to be issue, क्या मैंडेटरी वाला केस नहीं आ गया? क्या बेटा मैंने प्रिंसिपल जॉब वर्कर का केस करा दिया, और क्या बेटा मैंने हैंडीक्राफ्ट गुड्स का केस करा दिया? कंसाइनमेंट वैल्यू जब निकाली जाएगी तो वैल्यू का तरीका यहां बता रखा है। मेरे को इससे एक डाउट आ रहा है, ये वैल्यू एक्सीडिंग 50,000 है, एग्जैक्ट 50 है। रूल क्या कहता है? रूल 738 में क्या लिख रखा है? अचानक डाउट आ गया तो एग्जैक्ट 50 तो नहीं है ना, बस सही है, एक्सीडिंग वर्ड है बेटा, कितना है बेटा? एक्सीडिंग। चलते जाओ चलते जाओ। तो बेटा चेंज, अच्छा बीच में दो तीन बातें जनरल बता रखी हैं। सर रास्ते में कन्वेंस चेंज करना पड़ गया, पुराने बिल में तो बेटा पुराने कन्वेंस की डिटेल थी पार्ट बी में, वो ट्रक खराब हो गया, दूसरा आ गया, तो उसी बिल में अमेंडमेंट हो सकती है और नई डिटेल ट्रक की डिटेल चली जाएगी। रास्ते में सर ट्रांसपोर्टर चेक करना, चेंज करना पड़ गया, कोई बात नहीं, डिटेल अमेंडमेंट का ऑप्शन होता है, डिटेल ऐड हो जाती है, वो बता रखा है यहाँ पे। और क्या बता रखा है भाई? सर अगर एक ही व्हीकल में, व्हीकल ट्रांसपोर्टर तो एक है, ट्रक तो एक है, और अलग-अलग कंसाइनमेंट के माल में भेज रहा हूं, तो क्या सबका एक इकट्ठा ई वे बिल भी जनरेट हो सकता है? यस। अब कौन ई वे बिल जनरेट कर सकते हैं, क्या से बचने के लिए? अकाउंटिंग डिफिकल्टी से बचने के लिए। सर एक बात बताओ, माल भेजने का पूरा मन था, ई वे बिल जनरेट हो गया, लेकिन माल कैंसिल हो गया किसी कारण से, तो बेटा लिख रखा है एमसीक्यू के लिए, आप इसको कैंसिल कर सकते हैं भला कब तक? मेरे को नहीं दिख रहा यार, ये लिख रखा बेटा within 24 hour of generation of the e way bill, जब जनरेट हो गया था उसके 24 आवर के अंदर अंदर आप क्या कर सकते हैं, इसको कैंसिल कर देते हैं। ये वैलिडिटी वाला पॉइंट बेटा एमसीक्यू के लिए जरूरी है, इसको याद कर लो। कहता है भाई साहब अप टू 200 किलोमीटर तक वैलिडिटी पीरियड है ई वे बिल, अगर 200 किलोमीटर जाना है वन डे तक वैलिड होता है। हर 200 किलोमीटर के बाद जितना भी पार्ट आएगा एक दिन एडिशनल जुड़ जाएगा, 210 किलोमीटर दो दिन हो जाएंगे कि पार्ट को पूरा मान लिया जाता है। लेकिन ये केस कब था?
अब कुछ नहीं लिखा तो नॉर्मल व्हीकल है, यहाँ पे लिखा है 20 किलोमीटर और हर 20 किलोमीटर के पार्ट पे एक दिन एक्स्ट्रा मिल जाएगा। वर्ड देखिए क्या है, ओवर डायमेंशनल कार्गो। सर ये ओवर डायमेंशनल कैसे पता लगेगा? मैंने कहा बेटा इनका एक एक्ट होता है अपना, central motor vehicle act rules 1989, और ओवर डायमेंशनल कार्गो वहां पे स्पेसिफाई कर रखा है मोटर व्हीकल एक्ट में, वहां जाके पढ़ लीजिएगा, हमारी कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी। चलो आगे। सर क्या ई वे बिल के टाइम को बढ़ाया जा सकता है? मैंने कहा हाँ, एक्सपायरी के आठ घंटे के अंदर अंदर बढ़ाया जा सकता है। E way bill throughout the India valid होता है, जिस पे इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, अगर नहीं करा है तो शायद मैंने करवा भी दिया होगा। किन केसेस में ई वे बिल रिक्वायर्ड ही नहीं होता? तीन टाइप के क्वेश्चन बन गए, कहां रिक्वायर्ड होता है, कहां रिक्वायर्ड नहीं होता, और कहां पचास हजार नहीं देखा जाता, मतलब मैंडेटरी रिक्वायर होता है। यस यस, पेट्रोल वाली बात है, केरोसिन की बात है, पोस्टल बैगेज की बात है, ज्वेलरी, गोल्ड स्मिथ, सिल्वर स्मिथ, ये ऐसे माल भर भर के जाते ही नहीं है। गोल्ड रेडियो में लदा जा रहा है, डायमंड्स जा रही हैं, मजाक चल रहे हैं अच्छे। ये तो छोटी सी पॉकेट में डाल के ले जाते हैं, कई रुपए के हो जाते हैं। करेंसी है बेटा, नोट जा रहे हैं लदे। Used personal and household, अपने गाबे गुदड़े, रेंट पे मकान पहले रोहतक था, भिवानी ले लिया, तो सारे सड़े पजामे सारे डाल के गट्ठा बना के ले जा रहे हैं। रास्ते में इंस्पेक्टर आ गया, कहता है पजामों की वैल्यू बताओ। मैंने कहा वो यूज्ड नहीं, क्या है यूज्ड, और हमारा घर का पर्सनल सामान है, साइड हट, इसके ऊपर कोई ई वे बिल का सिस्टम नहीं होता। और आगे बताता गया बताता गया, इसमें देख लेना भाई क्या क्या है तुम। गुड्स जो एग्जेम्प्ट कर रखे हैं जीएसटी से, उसका फिर क्या ई वे बिल, एल्कोहलिक लिकर है, पेट्रोलियम है, हाई स्पीड एचएसडी है, मोटर स्पिरिट है। तो इस टाइप की बात ये लिस्ट बता रखी थी, लिस्ट आपको जरूर पढ़ लेनी है कि कहां कहां पे ई वे बिल जनरेट। इसमें एक मोटराइज्ड व्हीकल का आया होगा बेटा, नॉन मोटराइज्ड व्हीकल आया होगा,
वो सर नॉन मोटराइज्ड कन्वेयंस।
है
Nine point.
नाइन्थ पॉइंट, ये रहा। घोड़ा गाड़ी, खच्चर गाड़ी, हाथी गाड़ी, झोटा गाड़ी से जब भी सामान जाएगा तो उसमें ई वे बिल की रिक्वायरमेंट, जब ये पॉइंट लिखा गया था तो खच्चरों की डिमांड बढ़ गई थी। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जीएसटी आया था तो भय लोगों को ज्यादा लग रहा था, तो लोगों ने खच्चरों से सामान भेजना स्टार्ट कर दिया। रास्ते में कहते ई वे बिल कहता खच्चर है, साइड हट, इसका मतलब वहां पे ई वे बिल की रिक्वायरमेंट नहीं थी। जी सर, सर इसका मतलब तो रखने फायदेमंद है। हाँ बेटा, दो दो चार चार पाल लो घर पे, क्या दिक्कत, चलते जाओ चल, ये क्या हो गया, चलते जाओ। अच्छा अच्छा, 138 रूल के अंदर तो ये बता रखा था कब आपको जीएसटी सॉरी ई वे बिल भरना है, कैसे लेके जाना है। आगे बता रखा है कौन से डॉक्यूमेंट्स एंड डिवाइसेस आपको अपने साथ लेके जाने हैं। रूल 138 ए है, सेक्शन याद कर लेना बेटा इसके। 138 बी क्या कहता है भाई साहब, रास्ते में आपको रुकवा के आपके डॉक्यूमेंट्स और आपके कन्वेंस को वेरीफाई किया जा सकता है, ये 138 बी बोलता है। ए जीएसटी सर ई वे बिल की रिक्वायरमेंट, 138 ए बोलता है डॉक्यूमेंट्स कौन से साथ लेके चलने हैं। 138 बी आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन हो सकती है। 138 सी डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट छोड़िए, आप जो गुड्स लेके जा रहे हैं ना उनकी वेरिफिकेशन कम इंस्पेक्शन भी हो सकती है। मैंने कहा और बता, कहता ले फिर D, facility for uphold uploading information regarding, अगर आपका व्हीकल कहीं डिटेन कर लिया जाता है तो एक सौ अड़तीस डी में कहता है डिटेन भी किया जा सकता है, लेकिन आप डिटेन होते ही ये डिटेल पोर्टल पे अपलोड कर सकते हो। Restriction of furnishing of information in part A form A rule 138 E, पढ़ लेना भाई जो भी है, अब हो गया गला बिल्कुल खराब। तो अल्टीमेटली ये हमारा ई वे बिल का एक चैप्टर था जिसको हमने रिवाइज किया। आज की क्लास के अंदर हमने 5 चैप्टर करे हैं, सभी के कॉन्सेप्ट दिल लगा के सीखे। इस वीडियो को अगर आप घर पे एक बार फिर देख लेंगे, पेपर के टाइम पे देख लेंगे तो आपका जीएसटी का जो डर है वो गायब हो जाएगा। तो 5 चैप्टर हमने कर लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।